गुड इवनिंग बच्चों, आप सभी का न्यू लाइट के यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम लोग पेपर, अ, जो chapter wise All India Chapterwise Revision Test है उसका Physics का पेपर डिस्कस कर रहे हैं और जो टेस्ट है वो है टेस्ट नंबर 23 जो कि था ऑप्टिक्स का पेपर। और <clears throat> इसको जो है स्टार्ट करते हैं हम लोग। और यहाँ पर जो ऑप्टिक्स में है पूरा ऑप्टिक्स हम लोग को इसमें दिया हुआ है टेस्ट में, तो स्टार्ट करते हैं। और जो कि पहला क्वेश्चन हम लोग के स्क्रीन पे है, जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। Kalpana Krishi good evening, Vinay Kumar Mehta good evening. जल्दी से आप लोग जुड़िए और पेन कॉपी लेके बैठिए। ऑप्टिक्स के क्वेश्चन है इसमें और क्वेश्चन को आप लोग पढ़िए और अटेम्प्ट करिए, साथ साथ अटेम्प्ट करते रहिए और क्वेश्चन का आंसर आप लोग पहले दीजिए। क्वेश्चन हम लोग पढ़ रहे हैं और जल्दी से सब लोग ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है वो हम लोग पढ़ रहे हैं, if a concave If a convex lens of a refractive index mu is equal to 1.5 is shown in a figure, at what distance from convex lens point object O should be placed so that image is formed at object itself? Question में एक कॉन्वेक्स लेंस है, बाई कॉन्वेक्स लेंस, और बाई कॉन्वेक्स लेंस जो है उसका क्वेश्चन में दिया है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो कि 1.5 है। At what distance from convex lens, तो हमको बताना है क्वेश्चन में कॉन्वेक्स लेंस से कितनी दूरी पे ऑब्जेक्ट को रखना है so that image is form at the object, जिससे इमेज जो है वो क्या हो जाएगा, वो इमेज जो है वो यहाँ पर ऑब्जेक्ट पे ही बने। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए हम लोग को ध्यान रखना है कि अगर इमेज जो है ऑब्जेक्ट पे बने, इटसेल्फ पे बने, ऑब्जेक्ट पे, तो इसके लिए कॉन्सेप्ट हमें क्या यूज करना है। अब यहाँ से जो रे है और ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट से जो रे जाती है इस लेंस पे पड़ेगी और यहाँ पर जो लेंस से यहाँ पर ऑब्जेक्ट से जो गई वो क्या होगी, रिफ्रैक्शन के बाद, रिफ्रैक्शन के बाद अगर इमेज जो है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट जो है इमेज अगर ऑब्जेक्ट पे बने तो रिफ्रैक्शन के बाद, रिफ्रैक्शन के बाद जो रे हो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके जानी चाहिए। सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके जाएगी तभी ऑब्जेक्ट का इमेज उसी जगह पर बनेगा, मतलब ऑब्जेक्ट पे बनेगा, ऑब्जेक्ट और इमेज कोइंसाइड करेगा। तो यहाँ पर रिफ्रैक्शन के बाद अब ये प्लेन मिरर है और प्लेन मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर इनफाइनाइट होता है, तो यहाँ पर जो रे जाएगी वो पैरेलल जाएगी, ऐसे रे ऐसे पैरेलल जाएगी, मिरर पे पैरेलल पड़ेगी, प्लेन मिरर पे पैरेलल पड़ेगी तो ये रिफ्लेक्शन होगा, यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा, प्लेन मिरर से रिफ्लेक्ट होगा तो रे रिफ्लेक्ट होके वापस उसी पाथ पे वापस आएगी और इसी जगह पर बन जाएगा, यहाँ जहाँ पर ऑब्जेक्ट था वहीं पर इमेज बन जाएगी। तो इसका मतलब है कि रिफ्लेक्शन के बाद रिफ्लेक्शन के बाद जब भी क्वेश्चन में हमें ऑब्जेक्ट और इमेज सेम जगह पर बने, रिफ्लेक्शन के बाद जो है वो हमेशा जो रिफ्लेक्टेड रे हो वो हमेशा सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर जानी चाहिए। यहाँ पर प्लेन मिरर है और सेंटर ऑफ कर्वेचर वो इनफाइनाइट होता है, तो इसलिए यहाँ इसके पैरेलल में पड़ रही। अगर ये कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर होगा तो उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर जाती, तो यहीं पर बनेगी। तो इसका मतलब है हम यहाँ पर देख लें क्वेश्चन में, यहाँ पर म्यू का वैल्यू दिया है तो फोकल लेंथ देख लें कितना आता है। फोकल लेंथ, तो लेंस के लिए फोकल लेंथ का फार्मूला क्या होता है, अगर एक तो हम लोग इससे लगाते हैं one upon F equal to one upon V minus one upon U, एक इससे लगाते हैं। और अगर यहाँ पर बाई कॉन्वेक्स लेंस है और इसका radius of curvature R one R two दिया है, तो यहाँ पर फार्मूला हम लोग लिखते हैं, एक डायरेक्ट फार्मूला लिख सकते हैं F equal to R upon two mu minus one. इससे भी निकाल सकते हैं जब रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम हो। रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर सेम होगा तो formula R upon two mu minus one आएगा। यहाँ पर हम लोग फार्मूला यूज कर रहे हैं one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus का वन अपान are to. ये लेंस मेकर फार्मूला है one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. R one का वैल्यू यहाँ पर प्लस लेना है, are to का वैल्यू माइनस लेंगे और माइनस माइनस होके प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर जो फार्मूला बनेगा F equal to R upon two mu minus one होगा। अब यहाँ पर अगर क्वेश्चन में radius of curvature R one और are to का वैल्यू क्वेश्चन में सेम हो, आर वन are to का वैल्यू अगर क्वेश्चन में सेम हो तो और म्यू का वैल्यू 1.5 हो, तो हमेशा याद रखना ये शॉर्ट ट्रिक है, अगर आर वन are to दोनों का वैल्यू सेम हो और म्यू का वैल्यू 1.5 हो तो focal length radius of curvature के बराबर होता है। Focal length radius of curvature के बराबर होता है। इसका मतलब यहाँ पर जो एफ आएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, आर के बराबर हो जाएगा। फोकल लेंथ किसके बराबर हो जाएगा, आर के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है 20 सेंटीमीटर, तो फोकल लेंथ हम बिना सॉल्व के हुए बता देंगे इसका फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर आएगा, 20 सेंटीमीटर आएगा। और रिफ्लेक्शन के बाद, रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल जाने का मतलब है इमेज जो बने वो कहाँ बन रही है, इनफाइनाइट पे। तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा होगा, फोकल लेंथ पे। तो ऑब्जेक्ट कहाँ रखा होगा, फोकल लेंथ में, यानी यहाँ यू की वैल्यू किसके बराबर हो, एफ के बराबर, और एफ का वैल्यू कितना है, 20 सेंटीमीटर। तो इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट रखना है लेंस से ऑब्जेक्ट की दूरी फोकल लेंथ की दूरी के बराबर रख दें, मतलब ऑब्जेक्ट को फोकल लेंथ पे रख देंगे तो इमेज जो है प्लेन मिरर से जो रे रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्शन के बाद आएगी उसी ऑब्जेक्ट पे आ जाएगी। तो इसका मतलब जो आंसर आएगा फर्स्ट में आ जाएगा 20 सेंटीमीटर। फर्स्ट में जो ऑप्शन आएगा वो कितना आ जाएगा, 20 सेंटीमीटर। तो फार्मूला जो हमें लेंस में याद रखना है, lens maker formula one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. और एक लेंस का फार्मूला ये भी होता है, लेंस में हम लोग इसको भी यूज करते हैं। और एक formula F equal to R upon two mu minus one, इसको हम लोग तब यूज करना है जब आर और आर दोनों सेम होगा और म्यू का वैल्यू 1.5 होगा तो focal length radius of curvature के बराबर होता है। ठीक है, कल्पना बहुत सही, पहला आंसर रिफ्रैक्शन यहाँ पर पहला आंसर सही है। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेकंड, और question number second, both real and virtual image of the real object can be form in. तो हमें बताना है रियल और वर्चुअल इमेज किसके द्वारा बनते हैं, रियल और वर्चुअल इमेज, और रियल ऑब्जेक्ट का बताना है। तो सबसे पहले कॉन्वेक्स मिरर में हम देखें, कॉन्वेक्स मिरर और कॉन्केव मिरर। कॉन्वेक्स मिरर कैसा इमेज देता है, कॉन्वेक्स मिरर कैसा इमेज देता है? तो कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज देता है। कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल, रियल ऑब्जेक्ट का हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है। इसका मतलब है इमेज कैसी बनती है, वर्चुअल होगा तो इरेक्ट होगा, वर्चुअल होगा तो इरेक्ट होगा। कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगी और हमको रियल और वर्चुअल दोनों बताना है। कॉन्केव मिरर जो होती है, कॉन्केव, कॉन्केव मिरर जो होती है वो रियल और वर्चुअल, कॉन्केव मिरर जो होता है वो रियल, रियल भी बनाती है और वर्चुअल भी बनाती है, रियल भी बनाती है और वर्चुअल बनाती है। तो कॉन्केव मिरर दोनों पोजीशन यानी रियल इमेज भी बनाएगी और वर्चुअल इमेज बनाएगी, किसकी, ऑब्जेक्ट होगा रियल ऑब्जेक्ट का। तो जो आंसर होगा वो कॉन्केव मिरर होगा, कॉन्केव मिरर के लिए ही बनेगा यहाँ पर। तो ऑप्शन जो होगा वो डी ऑप्शन होगा। तो कॉन्केव मिरर वो दोनों बनाता है रियल वर्चुअल, जबकि कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज बनाती है किसी रियल ऑब्जेक्ट की। रियल ऑब्जेक्ट के लिए पूछा है, अगर वो वर्चुअल ऑब्जेक्ट होता तो कॉन्वेक्स मिरर भी यहाँ पर रियल इमेज बना देती। ठीक है, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें रियल ऑब्जेक्ट के लिए बताना है। तो आंसर जो आएगा वो फोर्थ ऑप्शन आएगा, कॉन्केव मिरर ओनली। ठीक है, इसके बाद है क्वेश्चन नंबर, काफी लोगों का सही आंसर इसमें क्वेश्चन नंबर, इसके बाद है थर्ड, क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। A double convex lens of focal length 6 centimetre is 6 centimetre, यहां पर फोकल लेंथ दे रखा है 6 centimetre is made of a glass of refractive index 1.5, refractive glass का 1.5 है। The radius of curvature of one surface is double that of other surface. तो यहाँ पर रिफ्रैक्टिव, यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है, डबल कॉन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ 6 सेंटीमीटर है और जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.5 है। रेडियस ऑफ कर्वेचर यानी अगर पहले का रेडियस ऑफ कर्वेचर आर है, आर वन का वैल्यू आर है, तो वो दूसरे सरफेस का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर डबल है, टू आर के बराबर है। तो बताना है वैल्यू ऑफ स्मॉलर रेडियस, यानी आर वन यानी आर का वैल्यू बताना है क्वेश्चन में।
ठीक है, यहाँ पर चेक करते हैं formula one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. Double convex lens का मतलब होता है लेंस ऐसा बनेगा और ये वाला लेंस का radius of curvature R one और इस वाले लेंस का radius of curvature R two. R one की वैल्यू पॉजिटिव लेंगे, आर टू की वैल्यू नेगेटिव लेंगे, तो ये फार्मूला बन जाता है कॉन्वेक्स के लिए म्यू माइनस वन। क्वेश्चन में रखना है, फोकल लेंथ है सिक्स सेंटीमीटर है तो वन बाई सिक्स हो गया इक्वल टू, यहाँ पर जो म्यू का वैल्यू है वन पॉइंट फाइव है तो वन पॉइंट फाइव माइनस वन, तो वन पॉइंट फाइव माइनस वन करेंगे, रिफ्रैक्टिव वैल्यू दिया है one upon R one, R one जो है आर के बराबर हमने माना है और are to को लेना है निगेटिव, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर दूसरे वाले सरफेस का कितना होगा, निगेटिव होगा, माइनस लेंगे और माइनस माइनस होके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और are to का वैल्यू टू आर के बराबर है तो यहाँ पर टू आर कर देंगे। इसको सॉल्व करते हैं, वन पॉइंट फाइव से वन गया तो पॉइंट फाइव हो गया, यहाँ से हम लोग एलसीएम लेंगे two R, two R LCM लेंगे तो बचेगा यहाँ पर टू प्लस वन, यानी यहाँ बच जाएगा थ्री और यहाँ पर है वन अपान सिक्स। ठीक है, क्वेश्चन में टू से इसको काट देंगे थ्री, थ्री और यहाँ पर आर का वैल्यू निकालना था तो आर बराबर हो गया, आर का वैल्यू थ्री यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा नाइन हो गया और ये फोर पॉइंट फाइव, तो आर का वैल्यू आ जाएगा four point five centimetre, four point five centimetre यहाँ पर आंसर आएगा सेकंड ऑप्शन, थर्ड में सेकंड ऑप्शन। कल्पना बिल्कुल सही आंसर आ रहा है फोर पॉइंट फाइव सेकंड ऑप्शन, यहाँ पर थर्ड में सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, साथ में क्वेश्चन करते जाइए आप लोग और उसका आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर फोर, और यहाँ पर बोला गया है a symmetrical double convex lens is cut into equal parts. तो यहाँ पर एक symmetrical double convex lens is cut into equal part by plane containing the principal axis. तो ये इसको बोलते हैं बाई कॉन्वेक्स लेंस, इसी को बोलते हैं डबल कॉन्वेक्स लेंस, और इसको कट करना है plane containing the principal axis. तो प्रिंसिपल एक्सिस कहां से जाता है, ये लाइन जो हो रही है जो इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, इस लाइन को बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। और जो इसको कट करना है दो पार्ट में, cut into two equal part, इस लेंस को दो इक्वल पार्ट में कट करना है और ऐसे कट करना है कि ये जो पार्ट जो है इक्वल हो और जो प्लेन हो कैसा हो, प्रिंसिपल एक्सिस से कट करना है। तो मतलब ऐसे कट करेंगे, यहां से बीच से ऐसे कट कर दिया तो लेंस दो पार्ट में कट हो जाएगा, एक तो ये वाला पार्ट बन जाएगा ऐसे और एक नीचे वाला पार्ट हो जाएगा ऐसे। तो हमको बताना है क्वेश्चन में द अगर लेंस का यहाँ पर पावर फोर डी हो ओरिजिनल पावर फोर डी हो तो बताना हमें डिवाइडेड लेंस का पावर क्या होगा। डिवाइडेड लेंस का पावर हमें बताना है क्वेश्चन में क्या होगा। तो अगर लेंस को हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस से कट करें तो ये जो फोकल लेंथ होता है उसमें कोई चेंज नहीं होता। अगर इसका फोकल लेंथ, इस वाले लेंस का फोकल लेंथ एफ, एफ था, तो कट करने पे दोनों पार्ट का जो फोकल लेंथ होगा उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, एफ ही रहेगा। तो यहाँ पर फोकल लेंथ सेम ही, पावर भी डिवाइडेड लेंस की जो पावर पहले थी कितनी थी, फोर डी, तो इसका भी फोर डी रहेगा और इसका भी फोर डी, तो पावर में भी कोई चेंज नहीं आएगा और यहाँ पर फोकल लेंथ में भी कोई चेंज नहीं आएगा अगर किससे कट किया है, प्रिंसिपल एक्सिस से, ठीक है। तो आंसर जो हो जाएगा इसमें चेंज नहीं होगा, जितना पहले था उतना ही रहेगा। तो जो फोर्थ में आंसर आएगा वो चेंज नहीं होगा, थर्ड ही रहेगा। बिल्कुल सही है Kalpana third option, Sapna third option, Khushnuma third option, ठीक है। अब यहाँ पर अभी अगर क्वेश्चन ऐसा होता है कि लेंस है और लेंस को हम लोग ऐसे कट करते, ऐसे कट करते, तो हमें बताना था इसका फोकल लेंथ में क्या चेंज आता। लेंस को प्रिंसिपल एक्सिस से परपेंडिकुलर में कट करते, इस पार्ट में कट करते, तो दोनों की फोकल लेंथ, इन दोनों पार्ट की जो फोकल लेंथ होती वो कितनी होती। ऐसे कट कर रहे हैं बीच से, लेंस को बीच से ऐसे कट कर रहे हैं और परपेंडिकुलर ऐसे प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर लाइन से कट कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो फोकल लेंथ होगी वो क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। तो इसकी फोकल लेंथ डबल हो जाती है। अगर ये क्वेश्चन ऐसे होता तो फोकल लेंथ डबल हो जाता, पावर का वैल्यू डबल हो जाती है यहाँ पर, ऐसे अगर करते तो। कटिंग का क्वेश्चन लेंस में हमें ध्यान रखना है कि कैसे कट की जा रही है। अगर हम लोग इसको ऐसे कट करेंगे तो फोकल लेंथ डबल हो जाएगा और यहाँ पर जो वैल्यू आती वो हमारी डबल हो जाती, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन ऐसा था तो इसका आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखना है। Question number five, the focal length of equiconvex lens in air is equal to either of its radius of curvature, the refractive index of the material of the lens. तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन में फोकल लेंथ, तो इसका शॉर्टकट हमेशा ध्यान रखना है कि अगर क्वेश्चन में इक्विकॉन्वेक्स लेंस दिया हो और दोनों की रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या हो, सेम हो, क्वेश्चन में लिखा हुआ है equal to either of its radius of curvature the refractive index of the material of the lens. तो म्यू का वैल्यू क्या होगा, focal length of equiconvex lens in air is equal to either of its radius of curvature. Question में बो-, बोला गया जो फोकल लेंथ है वो आर वन या are to के इक्वल है, तो इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर वन और are to के बराबर होगा। अगर क्वेश्चन में फोकल लेंथ, अगर क्वेश्चन में रेडियस ऑफ कर्वेचर का वैल्यू सेम हो, आर वन are to का वैल्यू are के बराबर हो, तो हमें डायरेक्ट इसका यूज करना है फोकल लेंथ का। और अभी बताया था जो फोकल लेंथ का फार्मूला होता है वो हो जाता है R upon two mu minus one.
ये फोकल लेंथ का फार्मूला हो जाता है जब क्वेश्चन में क्या दिया हो, रेडियस ऑफ कर्वेचर दोनों सेम हो, रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम हो तो ये डायरेक्ट फार्मूला फोकल लेंथ का निकालने का है। अब चलिए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में बोला गया जो फोकल लेंथ है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर है, तो फोकल लेंथ की जगह पर हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर आर रख लिया, पहले से ये वाला रेडियस ऑफ कर्वेचर आर है, टू ये हो गया, म्यू का वैल्यू क्वेश्चन में म्यू रहेगा माइनस वन, ठीक है। यहाँ पर ध्यान से देखें आर से आर कट जाएगा, टू इधर जा गया, तो यहाँ पर two mu minus two equal to one, तो यहाँ पर टू म्यू इक्वल टू हो जाएगा थ्री, तो क्वेश्चन में म्यू का वैल्यू बताना है, तो म्यू का वैल्यू हो गया three by two one point five, तो जो आंसर आएगा वो फोर्थ ऑप्शन आएगा, फिफ्थ में फोर्थ ऑप्शन। मुकुल ठाकुर बिल्कुल सही, सपना फोर्थ ऑप्शन, सो मैंने यहाँ पर चेक करिए फोर्थ में, यहाँ पर फिफ्थ में फोर्थ ऑप्शन आएगा। तो अब हमारे पास एक कॉन्सेप्ट बन गया कि अगर फोकल लेंथ जो है क्वेश्चन में पूछा गया हो या गिवन हो और रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर आर वन और are to का वैल्यू क्वेश्चन में, ये हमको ध्यान रखना है और इसको बिना सॉल्व किए हुए क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं हम लोग, केवल बिना यहाँ पेन चलाए हुए। अगर क्वेश्चन में आर वन का वैल्यू are to के बराबर हो और ये रेडियस ऑफ कर्वेचर आर हो और क्वेश्चन में म्यू का वैल्यू, म्यू का वैल्यू 1.5 हो, तो जो रेडियस, जो फोकल लेंथ होता है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर होता है। तो ये पॉइंट एकदम याद होना चाहिए लेंस के लिए, ठीक है। आर वन आर टू का वैल्यू अगर आर हो, म्यू का वैल्यू 1.5 हो, तो फोकल लेंथ का वैल्यू आर के बराबर होता है। तो ये क्वेश्चन वैसे ही था, यहाँ पर रेडियस ऑफ कर्वेचर का वैल्यू फोकल लेंथ के बराबर है तो म्यू का वैल्यू निकालना था। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर फोकल लेंथ के बराबर है तो म्यू का वैल्यू 1.5 ही आएगा। तो इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, हमेशा इसका कॉन्सेप्ट याद रखना है और डायरेक्ट ही आंसर लगा देना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, और सिक्स में बोला गया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला गया है कि a convex lens is dipped in a liquid whose refractive index equal to the refractive index of the lens, then its power. एक कॉन्वेक्स लेंस को डिप करना है किसमें, एक लिक्विड में, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है क्वेश्चन में किसके बराबर है, liquid refractive index equal to refractive index of the lens. यानी क्वेश्चन में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ग्लास है अगर मान लो, और जो लिक्विड है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू एल है, तो यहाँ पर जो लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो ग्लास या लेंस के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अगर बराबर है, तो हमें बताना है क्वेश्चन में पावर का वैल्यू क्या होगा। तो हमें मालूम है कि ऐसे क्वेश्चन में जहाँ पर किसी लेंस को किसी लिक्विड में हम लोग डिप करते हैं, लेंस को किसी लिक्विड में डिप करते हैं और उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है लिक्विड का, वो अगर लेंस के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर है तो यहाँ पर जो पावर होगी या फोकल लेंथ हो जाएगी, वो फोकल लेंथ कितनी हो जाती है, फोकल लेंथ इनफाइनाइट हो जाती है, प्लेन सीट की तरह काम करेगा। तो यहाँ पर फोकल लेंथ इनफाइनाइट हो जाती है। क्वेश्चन में बताना है पावर क्या होगी। पावर, पावर बराबर होता है वन अपान एफ, तो पावर की जगह पर जो वैल्यू आएगी वन अपान एफ यानी वन अपान इनफाइनाइट, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो। तो पावर जो हो जाता है जीरो और फोकल लेंथ कितनी हो जाती है इनफाइनाइट। जब किसी लेंस को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसका म्यू जी है उसको किसी लिक्विड में डालें जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर है, तो हमेशा ध्यान रखना है जो फोकल लेंथ होगी वो इनफाइनाइट आएगी। फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट आ जाएगी, और जो पावर होगा वो जीरो आ जाएगा। नेचर नहीं चेंज होगा, यानी कॉन्वेक्स लेंस कॉन्वेक्स लेंस ही रहेगा। लेकिन अगर किसी ऐसे लिक्विड में हम लोग डालें जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा हो, तो ये क्वेश्चन बहुत आता है। जब किसी यहाँ पर हम लोग को ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बताना है आप लोग को कि अगर किसी लेंस को एक ऐसे लिक्विड में डालें जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा हो, तो बताओ अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो उसका नेचर कैसा हो जाएगा, कॉन्वेक्स लेंस का नेचर कैसा हो जाएगा। तो ये प्रॉपर्टी हमेशा याद रखनी है कि अगर लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा है तो नेचर चेंज हो जाएगा। कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस कैसा लगेगा, कॉन्वेक्स लेंस चेंज होके कॉन्केव लेंस जैसा हो जाएगा। कॉन्वेक्स लेंस कॉन्केव में चेंज हो जाएगा, कॉन्केव लेंस में चेंज हो जाएगा। तो नेचर चेंज हो जाता है, फोकल लेंथ बढ़ जाती है। तो ध्यान रखना है नेचर चेंज हो जाता है जब लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा हो और ग्लास का कम हो। बिल्कुल सही, काफी लोगों ने आंसर सही दिया। मुकुल ठाकुर बिल्कुल सही आंसर, ठीक है, वेरी गुड। चलिए इसके बाद है question number seven, question number seven, a double convex lens of crown glass. यहाँ पर डबल कॉन्वेक्स लेंस है और क्राउन ग्लास का बना हुआ है जिसका R one R two value same है। तो रिफ्रैक्टिव यहाँ पर रेडियस ऑफ कर्वेचर का वैल्यू आर वन और आर टू बराबर है किसके, ten. Is having focal length equal to focal length of concave mirror. Concave mirror के फोकल लेंथ के बराबर है द रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो कॉन्केव मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा? ठीक है, जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। यहाँ पर डबल कॉन्वेक्स लेंस है, आर वन आर टू का वैल्यू टेन है, क्राउन ग्लास है, क्राउन ग्लास के लिए म्यू का वैल्यू वन पॉइंट फाइव होता है। तो अभी हम लोग एक कॉन्सेप्ट पढ़े थे, कॉन्सेप्ट पढ़े थे कि अगर आर वन आर टू का वैल्यू बराबर हो और म्यू का वैल्यू वन पॉइंट फाइव हो तो फोकल लेंथ डायरेक्ट हम लोग निकाल सकते हैं, वो किसके बराबर होता है, आर के। तो यहाँ फोकल लेंथ आ गई, लेंस की जो फोकल लेंथ आई वो आएगी टेन सेंटीमीटर। तो अब सॉल्व नहीं कर रहे हैं, फार्मूला वही लगा रहे हैं, F equal to, F equal to R upon two mu minus one.
ठीक है, डायरेक्ट ही लगा देना है क्योंकि क्वेश्चन में आर वन आर टू बराबर है, म्यू का वैल्यू 1.5 है, तो यहाँ पर एफ की वैल्यू रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर होगी, यानी 10 होगा फोकल लेंथ। अब जो लेंस है, जो फोकल लेंथ आई लेंस की 10 सेंटीमीटर, वो कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ के बराबर है। तो लेंस की जो फोकल लेंथ है वो किसके बराबर है, मिरर के फोकल लेंथ के बराबर है। तो लेंस के जो फोकल लेंथ थी वो 10 आई, तो इसका मतलब मिरर की जो भी फोकल लेंथ आएगी वो 10 सेंटीमीटर आएगी। और क्वेश्चन में हमको बताना है रेडियस ऑफ कर्वेचर, मिरर में रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ में क्या रिलेशन होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ में क्या रिलेशन होता है। तो मिरर का focal length equal to radius of curvature by two, radius of curvature by two होता है। तो हमको क्वेश्चन में रेडियस ऑफ कर्वेचर बताना है, ये हो जाएगा two into focal length of mirror जो कि 10 है, तो टू इंटू टेन होके आंसर आ जाएगा 20 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन में हमको रेडियस ऑफ कर्वेचर बताना था, मिरर का कितना आएगा, तो आंसर आएगा सेकंड ऑप्शन जो सेवंथ में आएगा 20 सेंटीमीटर। यहाँ पर मुकुल ठाकुर बिल्कुल सही, 10 सेंटीमीटर यहाँ पर फोकल लेंथ आई है मिरर की, हमको रेडियस ऑफ कर्वेचर बताना है, तो वो टू एफ के बराबर होगा, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर यहाँ पर टू एफ के बराबर होगा, यानी 20 सेंटीमीटर सेवंथ में जो आंसर आ रहा है 20 सेंटीमीटर होगा। ठीक है, इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर है 8, और इसका भी कॉन्सेप्ट हम लोग को पता है। अगर क्वेश्चन में यहाँ पर दिया है कि which of the following is true for rays coming from infinity, mu one does not equal to mu two, तो यहाँ पर म्यू वन और एक म्यू वन है, ये म्यू वन है, ये म्यू टू है, म्यू वन है, और म्यू वन और म्यू टू अलग अलग है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमको बताना है कि कितने इमेज फॉर्म होंगे। तो हम लोग को मालूम है अगर डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, जितने डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं उतने वो इमेज की फॉर्मेशन होती है। तो डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, एक तो म्यू वन है और एक डिफरेंट कौन सा है म्यू टू, दोनों अलग अलग है। म्यू वन और म्यू वन ये वाला सेम है। तो जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग होगा तो इमेज जितने डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होंगे उतने इमेज बनेंगे। तो यहाँ पर एक इमेज इससे बनेगा और एक इमेज इससे बनेगा, इससे इमेज वही बनेगी जो एम वन म्यू वन की थी। तो इन दोनों से अलग अलग इमेज बनेगी, एक म्यू वन के कारण और एक म्यू टू के कारण। तो टोटल इमेज कितनी बनेगी, टोटल इमेज यहाँ पर बनेगी दो इमेज बनेगी। तो आंसर जो 8 में आएगा, पहला ऑप्शन आएगा 8 में फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, कल्पना बिल्कुल सही, फर्स्ट ऑप्शन। समय बिल्कुल सही, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर चेक कर लीजिए, थर्ड नहीं होगा, पहला ऑप्शन होगा। यहाँ पर अगर क्वेश्चन नंबर है हम लोग का एट, एट का फर्स्ट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन को देखिए और हमको क्वेश्चन में आंसर बताना है 8 क्वेश्चन का कि इमेज कितनी बन रही है। ठीक है, चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में ही बोला गया है नाइन में बोला गया a convex lens form a real image of an object for its two different position on a screen. If the height of the image in the two case be 8 centimeter and 2 centimeter, then the height of the object. तो किसी कॉन्वेक्स लेंस से अगर किसी स्क्रीन पे दो डिफरेंट हाइट पे या दो डिफरेंट इमेज बने तो हम लोग इसका फार्मूला मालूम है कि height of the image, image की जो हाइट होता है वो अंडर रूट किसके बराबर हो जाता है, यहाँ पर इमेज जो होती है I one और आई टू के बराबर होती है। तो यहाँ पर हाइट दिया है इमेज का, एक पहला इमेज बना है एट पे और दूसरा इमेज बना है टू सेंटीमीटर। तो दो डिफरेंस पोजीशन पे इमेज की वैल्यू दी है, तो हमको बताना है हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट का हाइट बताना है, तो ओ बताना है क्वेश्चन में ओ का वैल्यू क्या होगा। तो हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट क्या होगा, वो दो डिफरेंट इमेज है उसका मल्टीप्लीकेशन अंडर रूट के मल्टीप्लीकेशन में रखेंगे वैल्यू। तो यहाँ पे देखें आठ और ये टू कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा फोर सेंटीमीटर इमेज की। यहाँ पर जो फोर सेंटीमीटर आई वो क्या आएगी, ऑब्जेक्ट की हाइट। तो यहाँ पर आंसर जो होगा थर्ड होगा, नाइन्थ में फोर्थ फोर सेंटीमीटर की हाइट आएगी। तो यहाँ पर सपना बिल्कुल सही, थर्ड नाइन्थ में थर्ड ऑप्शन फोर सेंटीमीटर होगा, समय थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन, फार्मूले ध्यान से, जितने भी फार्मूले यूज होते हैं उनको हम लोग एक जगह पर लिख लें, और जिससे कि सारे क्वेश्चन को जब सॉल्व करें तो वो फार्मूले का जरूर यूज होता है। तो एक क्वेश्चन का जब भी फार्मूले, अ, हम लोग सॉल्व करते हैं तो चैप्टर के जितने भी फार्मूले हैं उसको एक जगह पर लिख लें, जिससे कि जितने भी क्वेश्चन हो उसमें हम लोग फार्मूले को यूज करें। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन में है a thin lens of focal length F and its aperture has a diameter of D. तो एक थिन फोकल लेंथ है और इसका एपर्चर इसमें डी है। इमेज इंटेंसिटी इस समय आई है, जो इमेज बनी इसकी इंटेंसिटी आई है। Now the central part of the aperture up to diameter D by two is blocked by opaque paper. अब इसमें क्या किया गया, इसके डी बाई टू जगह तक, डी बाई टू जगह तक क्या कर दिया गया, यहां इसको एक ओपेक पेपर से ढक दिया गया। इसके बीच में इतने दूरी तक, डी बाई टू दूरी तक इसमें एक पेपर से इसको ब्लॉक कर दिया गया, बाई ओपेक पेपर से ड्रॉप कर दिया। फोकल लेंथ हमको बताना है एंड इमेज की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, फोकल लेंथ और इमेज की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी। तो सबसे पहले देखिए लेंस को ऐसे ढक दिया, बीच में डी बाई टू दूरी तक देखा, तो ये पार्ट और ये पार्ट जो ओपन पार्ट है उससे क्या बन जाएगा, उससे हम लोग का इमेज बनेगा। तो इमेज जो बनेगा ये इस वाली जगह से इस जगह बनेगा। फोकल लेंथ लेंस का चेंज नहीं होगा, इस वाले का भी, और यहाँ पर जो ये पार्ट है इसकी फोकल लेंथ वही रहेगी जो ओरिजिनल लेंस की थी, यानी इसकी जो फोकल लेंथ होगी एफ ही रहेगी। ठीक है, अब क्वेश्चन में बोला गया है कि अगर इसको ढक देंगे तो क्या चेंज आएगा, फोकल लेंथ तो वही रही, इंटेंसिटी के बारे में बताना है, इंटेंसिटी क्या होगी। पहले जो लाइट पड़ रही थी वो पूरे रे इस पे लेंस पे पड़ रही थी, अब जो इस पे लाइट पड़ेगी वो इतनी दूर नहीं पड़ेगी, डी बाई टू, केवल कितनी दूरी पे पड़ेगी, जो बचे हुए पार्ट हैं, जो ओपन पार्ट है उतनी दूरी पे यहाँ पर लाइट आएगी। तो इंटेंसिटी में क्या चेंज आएगा, तो जो इंटेंसिटी में चेंज आएगा वो I dash, नया इंटेंसिटी अपान आई, अगर हम लोग चेक करें तो ये वैल्यू होती है एपर्चर जो था उसका। तो पहले अगर इसका पूरा अपर्चर मान लो डी था, पहले अपर्चर अगर मान लो डी था तो डी में से कितना घट गया, तो डी स्क्वायर में से फार्मूला होता है D minus D square by two upon D square. तो ये फार्मूला होता है एपर्चर के यहाँ पर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर जब इमेज बनेगी उसके इंटेंसिटी, अब यहाँ पर एपर्चर कितना बचा, D square minus D by two का होल स्क्वायर अपान नीचे कितना था डी स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करें तो डी स्क्वायर में से डी स्क्वायर बाई फोर गया तो कितना हो जाएगा फोर माइनस वन, तो थ्री बाई फोर, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो जो इंटेंसिटी होगी वो चेंज हो जाएगी, नई जो इंटेंसिटी आएगी वो पहले इंटेंसिटी का थ्री बाई फोर टाइम्स रह जाएगा। तो इंटेंसिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री बाई फोर हो जाएगी। फोकल लेंथ में कोई चेंज नहीं आएगा, अपर्चर से अगर ढक भी देंगे तो भी फोकल लेंथ चेंज नहीं होगा, बस इंटेंसिटी चेंज होगी, जो इमेज होगी उसकी इंटेंसिटी चेंज हो जाएगी। तो आंसर जो आएगी फोकल लेंथ चेंज नहीं होगी और इंटेंसिटी चेंज हो जाएगी, थ्री आई बाई फोर हो जाएगा। तो आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर बिल्कुल सही प्रियांशु, कल्पना का भी आंसर बिल्कुल सही है आप लोग का, ठीक है। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलिए इसका बताना है आंसर क्या होगा, जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करें सभी लोग और इसका आंसर बताएं क्या होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर आप लोग बताइए क्या होगा। चलिए देखिए यहाँ पर जो आंसर आ रहा है, यहाँ पर एक कॉन्केव लेंस है, तो ध्यान से देखिए कॉन्केव लेंस है और उसको रेडियस ऑफ कर्वेचर अनइक्वल है और ग्लास का बना हुआ है। फोकल लेंथ जो है कितना है 40 centimetre. In air it is immerse in a liquid of refractive index. अगर इस इस लेंस को जो कॉनकेव लेंस है इसको किसमें डाल दिया गया, एक लिक्विड में जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2 है। तो हमको बताना है अब इसका नेचर कैसा होगा और कितना फोकल लेंथ आएगा, नेचर कितना होगा और फोकल लेंथ कितनी आएगी। तो अब देखो ध्यान से, जो लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, लिक्विड का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो ग्लास के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा है। किससे ज्यादा है? ग्लास यानी लेंस के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा है। तो इसका मतलब हुआ कि यहाँ पर जो लेंस होगा उसका नेचर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर कॉनकेव लेंस को अगर किसी लिक्विड में डालें जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उससे ज्यादा है, तो अब कॉनकेव लेंस कैसा बिहेव करेगा, कॉन्वेक्स लेंस की तरह बिहेव करेगा। कॉन्वेक्स लेंस कान कॉनकेव लेंस कॉन्वेक्स की तरह बिहेव करेगा, लेंस का नेचर चेंज हो जाएगा। तो इसमें लेंस का नेचर चेंज हो जाएगा। फोकल लेंथ हमेशा बढ़ती है, लिक्विड में डालेंगे तो फोकल लेंथ बढ़ेगी। तो आंसर क्या हो जाएगा, जो आंसर सेकंड है उसमें बोला गया है it behaves like convex lens, तो कॉनकेव लेंस कॉन्वेक्स लेंस की तरह होगा और फोकल लेंथ उसका बोला 20, फोकल लेंथ बढ़ जाती है, तो फोकल लेंथ पहले 40 थी तो 40 से ज्यादा आंसर आएगा। तो फोकल लेंथ इसमें 20 दिया है, घटेगी नहीं बढ़ेगी, तो ये गलत है। ये सही है, कॉन्वेक्स लेंस की तरह बिहेव करेगा लेकिन फोकल लेंथ बढ़ जाएगी। Focal length it become 60, focal length 60 होगा, ये भी चेक करते हैं, और बिहेव लाइक कॉन्वेक्स लेंस, तो ये कॉन्वेक्स लेंस की तरह तो बिहेव करेगा। अब फोकल लेंथ कैसे निकालेंगे, फोकल लेंथ कैसे निकालते हैं ध्यान से देखें। Focal length in liquid upon focal length in air का फार्मूला क्या होता है, ये फार्मूला हम लोग यूज कर रहे हैं, one upon F equal to one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two, इस फार्मूले का यूज कर रहे हैं, ठीक है। इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो वन अपान यहाँ तो म्यू ग्लास, ग्लास का refractive index minus one upon mu किसका, ग्लास का with respect to liquid minus का वन, ये फार्मूला बन जाता है ऐसा। दोनों का फार्मूला लिखेंगे तो ये हो जाएगा A refractive index of glass with respect to air upon इसका क्या लिखेंगे, A mu g upon A mu L, ठीक है, वन अपान आर वन कट जाए तो ये फार्मूला आ जाएगा। वैल्यू रख देते हैं, तो फोकल लेंथ जो है निकालना है एयर में, लेंथ, लेंस में, लिक्विड में, एयर में जो फोकल लेंथ है क्वेश्चन में है वो 40, तो ये 40 वैल्यू आ गई। यहाँ पर म्यू जी का वैल्यू ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है तो 1.5 माइनस वन हो गया। यहाँ पर 1.5 अपान नीचे ए म्यू लिक्विड का 2 है तो ये 2 माइनस वन, ठीक है, तो ये 0.5 हुआ, 0.5 हुआ 2, तो यहाँ पर जो 2 ऊपर आ गया तो ये वैल्यू 2 आ गया। जो लिक्विड का फोकल लेंथ आएगा, लिक्विड में जो फोकल लेंथ आएगी वो 2 टाइम्स हो जाएगी, डबल हो जा रही है, तो आंसर जो आएगी हमारी यहाँ पर डबल हो जाएगी, यानी 80 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो पहला आंसर सही होगा, फोकल लेंथ डबल हो गई और जो लेंस था उसका नेचर चेंज हो जाएगा, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो फर्स्ट ऑप्शन आएगा, 11 में फर्स्ट ऑप्शन। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर, काफी लोगों का आंसर इसमें फर्स्ट आ रहा है, सपना फर्स्ट ऑप्शन, प्रियांशु पहला ऑप्शन, आयरन मैन, चलिए फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 12, और यहाँ पे हमको बताना है एक इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है, इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है और उसका फोकल लेंथ क्वेश्चन में दिया है 10 सेंटीमीटर और इसको सिल्वर कर दिया ऑन वन साइड, एक साइड अगर इसको हम लोग सिल्वर कर दिया तो क्वेश्चन में हमको बताना है इट विल बिहेव लाइक, इसका नेचर कैसा हो जाएगा। कॉन्वेक्स लेंस है, इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है और इसका एक साइड सिल्वर कर दे तो ये इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है और इसको क्या कर रहे हैं, सिल्वर कर दें, इसका एक साइड को सिल्वर कर दें तो हमको मालूम है ये मिरर की तरह काम करेगा और अगर ये कॉन्वेक्स लेंस है तो ये कॉन्केव मिरर की तरह बिहेव करता है। कॉन्वेक्स लेंस होगा तो ये बिहेव करेगा कॉन्केव मिरर की तरह बिहेव करता है। तो हमको बताना है क्वेश्चन में कि इसकी फोकल लेंथ कितनी आ जाएगी, फोकल लेंथ कितनी आएगी। तो इसका फार्मूला डायरेक्ट हम लोग यूज कर सकते हैं। जो फोकल लेंथ होती है कंबाइंड, इसका जो फोकल लेंथ आएगी मिरर की, उसकी फोकल लेंथ कितनी आएगी, फोकल लेंथ ये होता है R upon two two mu minus one. इससे डायरेक्ट ये आ जाता है। अगर हम लोग इक्वी कॉन्वेक्स लेंस का एक सरफेस को क्या करते हैं सिल्वर, तो ये फोकल लेंथ आती है कंबाइंड, जो कंबाइंड यहाँ पर बनेगा मिरर उसका focal length F equal to R upon two two mu minus one होता है। चलिए वैल्यू रखते हैं। आर का वैल्यू क्वेश्चन में ध्यान से देखें, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्वेश्चन में कितना दिया है, equi convex lens of focal length 1.5, तो यहाँ पर radius of curvature focal length के ही बराबर होगा। तो यहाँ पर फोकल लेंथ है 10, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर भी 10 होगा। ये 2 हो गया, 2 म्यू माइनस 1, म्यू का वैल्यू 1.5 है, 1.5 माइनस 1, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी 3 माइनस 1 2, तो यहाँ पर 10 अपान 4, 10 अपान 4, तो इसका मतलब है 2.5, तो फोकल लेंथ आएगी 2.5, मिरर होगा कॉन्केव मिरर। तो जब भी हम लोग सिल्वरिंग करते हैं और इसके एक सरफेस को अगर सिल्वरिंग करेंगे तो फोकल लेंथ जो आती है उसका फार्मूला याद रखना है आप, F equal to R upon, F equal to R upon two, two mu minus one, तो ये डायरेक्ट आ जाएगा। अगर इसको हम लोग यूज करेंगे तो डायरेक्ट फार्मूले में रखेंगे, बस केवल वैल्यू रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा थर्ड ऑप्शन आएगा, ट्वेल्थ में थर्ड ऑप्शन। तो सभी लोग का आंसर इसमें फोर्थ दे रहे हैं। फोकल लेंथ गड़बड़ आ रही है, फोकल लेंथ 20 है, फोकल लेंथ कितनी आएगी 2.5, तो आंसर यहाँ पर थर्ड ऑप्शन आएगा, फोकल लेंथ 2.5 सेंटीमीटर आएगी। चलिए इसके बाद है question number 13, a boy is 1.8 metre tall. तो यहाँ पर एक लड़का कितना मीटर टाल है, 1.8 मीटर टाल है, और can see his image in a plane mirror fixed on a wall. His image are 1.6 metre from the floor level.
His eyes are 1.6 metre. तो क्वेश्चन में हमको बताना है मिनिमम लेंथ ऑफ मिरर, तो मिनिमम लेंथ कितनी चाहिए मिरर की। तो बताओ अगर हमें अपना पूरा इमेज देखना है तो जो इमर, इमेज हो, मिनिमम लेंथ होती है मिरर की, तो मिरर की जो मिनिमम लेंथ आएगी वो कितनी होती है। मिरर हमको जो यूज किया जाता है वो जितनी हाइट होती है, अपने हाइट का कितना आधा हाइट अगर हम लोग ले तो उतनी ही मिरर की हमको क्या रखनी होगी, लेंथ रखनी होगी। तो मिरर जो होता है यूज करने अपना पूरा इमेज देखने के लिए, अपना पूरा इमेज देखने के लिए हमको अपनी हाइट का आधे का मिरर यूज करेंगे। तो हाइट क्वेश्चन में कितना दिया है, 1.8, 1.8 है और इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगा 0.9 मीटर। तो जो मिरर यूज करेंगे उसका लेंथ 0.9 मीटर आएगा। तो 0.9 मीटर लेंथ का हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे मिरर, ठीक है। तो ध्यान रखना है इसमें, ये फार्मूला याद रखना है, जो मिरर की लेंथ होती है वो एच बाई टू होती है। तो थर्टींथ में यहाँ पर थर्ड ऑप्शन सपना स्मार्ट, बिल्कुल सही, सी ऑप्शन आ रहा है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 के बाद 14, और यहाँ पर क्वेश्चन में 14 में दिया है light of wavelength 5000 angstrom falls on a plane reflecting surface, what angle of incident is the reflected ray normal to the incident ray. तो हमें क्वेश्चन में बताना है what angle of incident, incident angle का मतलब हुआ आई, एंगल आई का वैल्यू रिफ्लेक्टेड रे के नॉर्मल है, तो इंसिडेंट का एंगल बताना है, ठीक है। देखिए ध्यान से, तो यहाँ पर जो इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड रे आपस में नॉर्मल है। इंसिडेंट को, को अगर हम लोग आई बोले और ये अगर आर हो तो इनके बीच में जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री बन रहा है। इंसिडेंट और reflected ray normal to each other, तो इसका मतलब आई प्लस are का वैल्यू 90 डिग्री है। तो यहाँ से हमको बताना है क्वेश्चन में एंगल की वैल्यू क्या होगी इंसिडेंट, और ये भी हमको मालूम स्नेल्स लॉ से कि आई की वैल्यू are के बराबर होता है, स्नेल्स लॉ में आई का वैल्यू are के बराबर होता है। तो यहाँ पर टू आई इक्वल टू हो गया 90 डिग्री, तो हमको क्वेश्चन में आई का वैल्यू बताना था, तो आई का वैल्यू हो जाएगा 45 डिग्री। तो जो फोर्टीन्थ में आंसर आएगा वो फोर्थ ऑप्शन आएगा, फोर्टीन्थ में आंसर जो आएगा वो फोर्थ आएगा, ठीक है, ठीक है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर 15, हम्म, कपिल क्वेश्चन नंबर 15 को देखिए। A man runs towards a mirror at a speed of 15 meter per second. The speed of the image relative to the man. Image की हमको बताना है velocity with respect to, with respect to image of image बताना है speed with respect to man. Man के रिस्पेक्ट में क्या होगा, चलिए देखिए, अगर मान लीजिए एक बॉय है और ये दौड़ रहा है इस साइड में और इसकी स्पीड कितना है, 15 मीटर पर सेकेंड है, तो ये मान लो ऑब्जेक्ट है, तो इमेज भी यहाँ पर होगा और वो इसकी तरफ आएगा, ये इमेज है, इसकी भी स्पीड कितनी होगा, 15। हमको बताना है इमेज और रिलेटिव टू मैन, तो velocity of image with respect to man, ये क्या हो जाएगा, velocity of image, velocity of image minus का वेलोसिटी ऑफ मैन, ये मैन है, ठीक है। इमेज की डायरेक्शन इस साइड है 15 है और ये डायरेक्शन अपोजिट है इस साइड में, प्लस हो जाएगा, तो जो इमेज आती है वो डबल हो जाती है, 2 टाइम्स हो जाती है, तो आंसर जो हो जाएगा इमेज की विद रिस्पेक्ट टू मैन जो वेलोसिटी आती है वो कितनी आती है, 30 मीटर पर सेकेंड, तो डबल हो जाती है। तो यहाँ पर कितनी थी, 15, तो इसका डबल कर देंगे, जो अगर मैन की स्पीड 15 मीटर पर सेकेंड है तो इमेज के रिस्पेक्ट में मैन की स्पीड 30 हो जाएगी, तो आंसर जो आएगा वो 30 हो जाएगा 15 में सेकेंड। तन्मय बिल्कुल सही, second option, iron man, smart, ये सब का आंसर भी आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर। तो यहाँ पर जो आंसर आ रहा है वो 30 मीटर पर सेकेंड इमेज जो होती है उसकी स्पीड डबल हो जाती है। Question number 16, soap bubble looks at colour due to, soap bubble का जो कलर होता है उसमें कलर बनता है, तो कलर किसके कारण होता है, तो कलर किसके कारण होता है, इंटरफेरेंस, किसके कारण, इंटरफेरेंस के कारण। तो 16 में आंसर क्या होगा, इंटरफेरेंस आंसर होगा। जो सोप बबल का कलर होता है, सोप बबल में जो कलर होता है वो किसके कारण होता है, ड्यू टू इंटरफेरेंस के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर इसके बाद है 17, क्वेश्चन नंबर 17, और क्वेश्चन में बोला गया है to increase both the resolving power and magnifying power of telescope. Resolving power और मैग्नीफाइंग पावर दोनों का वैल्यू हमको क्या करना है, इंक्रीज करना है। तो बताना है हमें क्वेश्चन में कि टेलीस्कोप में इसकी वैल्यू क्या होगी, फोकल लेंथ और अपर्चर में क्या चेंज करना पड़ेगा। तो हमको मालूम है जो मैग्नीफाइंग पावर होती है वो किसके बराबर होता है, F O upon F E के बराबर होता है टेलीस्कोप में। तो मैग्नीफाइंग पावर का value F O upon F E के बराबर होता है। तो अगर फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट को हम लोग इंक्रीज करें तो मैग्नीफाइंग पावर का वैल्यू बढ़ जाएगा, और अगर अपर्चर को हम लोग बढ़ाएँ, अपर्चर की वैल्यू बढ़ाएँगे तो क्या हो जाता है, रिजॉल्विंग पावर की वैल्यू बढ़ जाती है। तो यहाँ पर फोकल लेंथ को बढ़ाना होगा और अपर्चर को, ऑब्जेक्ट लेंस के अपर्चर को बढ़ाएँ। तो यहाँ पर आंसर जो आएगा सेवनटीन्थ में फोर्थ ऑप्शन आएगा, सेवनटीन्थ में फोर्थ ऑप्शन आएगा। डिस्पर्सन जो होता है वो कलर, डिस्पर्सन क्या होता है, डिस्पर्सन जो होता है वो जो कलर डिफरेंट कलर में चेंज होना। जैसे किसी व्हाइट लाइट को, अभी हम लोग पढ़ेंगे, किसी व्हाइट लाइट को अगर हम लोग किसी लेंस से, ये मान लीजिए कोई प्रिज्म है और यहाँ पर व्हाइट लाइट इस पे पड़ रही है, तो जो डिस्पर्सन होता है वो क्या होता है, डिस्पर, डिस्पर्सन जो होता है वो कलर में चेंज कर देता है। क्या हो जाता है डिस्पर्सन में, कलर जो होते हैं अलग-अलग कलर में यहाँ पर चेंज हो जाता है विबग्योर में। तो ये अलग-अलग कलर में चेंज होना, टूटना कहलाता है डिस्पर्सन। तो डिस्पर्सन क्या होता है, अलग-अलग कलर में व्हाइट कलर अगर भेजा जाए और वो डिफरेंट कलर विबग्योर में चेंज हो जाए तो इसी को बोलते हैं डिस्पर्सन अपने, ठीक है ना। तो डिस्पर्सन होता है व्हाइट कलर अपने डिफरेंट कलर में चेंज हो जाना, इसको बोलते हैं डिस्पर्सन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इसके बाद 17 हो गया। क्वेश्चन नंबर 18, 18 में बोला गया है a polychromatic beam of light passes from denser medium to rarer medium due to this. तो एक लाइट डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम की ओर जा रही है, हमको बताना है क्वेश्चन में वेलोसिटी का वैल्यू क्या होगा। तो डेंसर से रेयर में जाने पे बताओ क्वेश्चन में फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज नहीं होती, बाकी वेलोसिटी और वेवलेंथ दोनों चेंज हो जाती है। और डेंसर से हमको मालूम है जो वेलोसिटी होती है वो रेयर में ज्यादा होती है, वेलोसिटी रेयर में ज्यादा होती है और डेंसर में कम होती है। तो रेयर की वेलोसिटी ज्यादा होती है, तो डेंसर से रेयर में जब भी रे जाएगी तो वहां पर वेलोसिटी का वैल्यू बढ़ जाएगा। रेयर मीडियम की वेलोसिटी ज्यादा होती है, जिसका मतलब वेलोसिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज करेगी, वेलोसिटी इंक्रीज कर जाएगी, वेवलेंथ भी इंक्रीज कर जाएगा, वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो आंसर जो आ जाएगा इसमें फर्स्ट आ जाएगा। तो 18 का जो आंसर आएगा वो फर्स्ट ऑप्शन आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इसके बाद है 19। Priyanshu first option, Iron Man first, Kalpana, हाँ फ्रीक्वेंसी नहीं चेंज होती, मीडियम चेंज करने से फ्रीक्वेंसी नहीं चेंज होती, वेलोसिटी और वेवलेंथ वो चेंज हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 19 हमको बताना है क्वेश्चन में डायमंड का जो कट किया जाता है स्पार्कल बिकॉज ऑफ, तो कट डायमंड ज्यादा चमक देता है, कट डायमंड स्पार्कल, तो जो कट डायमंड होता है वो क्या होते हैं, स्पार्कल करते हैं, बहुत ज्यादा चमक होती है। तो ये किसके कारण होती है, तो इसकी जो क्या इसमें होता है, इसमें टी आई आर होता है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज्यादा होता है और इसमें टी आई आर होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण जो डायमंड होता है उसमें चमक आती है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा नाइनटीन्थ में सेकंड ऑप्शन, ठीक है। तो ज्यादातर लोग को ये पता होगा नाइन यहाँ पर डायमंड का जो कटिंग होता है उसमें स्पार्कल इसी कारण होता है क्योंकि उसका टी आई आर होता है और उसमें टी आई आर और उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है। चलिए इसके बाद question number 20, a plane glass block is a placed on the letter of a different colour, the letter which appear to minimum shifting upward. तो अगर किसी प्लेन ग्लास को किसी हम लोग किस पे रख दें, लेटर पे रख दें, डिफरेंट कलर के लेटर के ऊपर रख दें, तो कौन सा कलर सबसे कम ऊपर की ओर आएगा, कम शिफ्ट करेगा। तो हमको मालूम है जो शिफ्टिंग होती है, जो शिफ्टिंग होती है वो किसके बराबर होता है, शिफ्टिंग इक्वल टू होती है D one minus one by mu के बराबर होता है, वन माइनस ये शिफ्टिंग होता है। तो जिसका म्यू क्वेश्चन में म्यू का वैल्यू सबसे ज्यादा किसके लिए होता है, देखो म्यू का वैल्यू वन अपान लेमडा के प्रोपोर्शनल होता है। जिसका वेवलेंथ ज्यादा होता है उसका म्यू का वैल्यू, जिसका वेवलेंथ ज्यादा होगा उसका म्यू कम होगा। रेड कलर का वेवलेंथ ज्यादा होता है, रेड कलर का म्यू का वैल्यू कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो शिफ्टिंग होगी, कौन सा कलर कम शिफ्ट करेगा, तो यहाँ पर मिनिमम शिफ्टिंग किसके लिए होगी, जिसका मिनिमम शिफ्टिंग किसके लिए होती है, जिसका हमें वेवलेंथ ज्यादा होगा। तो वेवलेंथ सबसे ज्यादा किसका होता है, रेड का। तो सबसे कम शिफ्टिंग कौन करेगा, रेड करेगा। सबसे कम शिफ्टिंग रेड कलर करेगा। अगर पूछा जाता कौन कलर सबसे ज्यादा शिफ्ट करेगा, तो सबसे ज्यादा शिफ्ट कौन करता है, वो विबग्योर यानी वायलेट सबसे ज्यादा यहाँ पर करता है। तो आंसर इसमें जो आएगा, शिफ्ट कौन करेगा, तो मिनिमम शिफ्टिंग क्वेश्चन में पूछा गया, तो मिनिमम शिफ्टिंग रेड कलर करता है। और सबसे ज्यादा अपर में पूछा गया शिफ्टेड अपवर्ड, तो यहाँ पर सबसे रेड जो है मिनिमम शिफ्टिंग करेगा और सबसे ज्यादा वायलेट करेगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, 21 क्या होगा, for a prism, for a prism of refractive index of 1.5 the angle of minimum deviation. ध्यान रखना है क्वेश्चन में मिनिमम एंगल यहां पर बताना है, minimum deviation is equal to angle of prism. तो एंगल ऑफ डेविएशन का वैल्यू क्या होता है, म्यू, और ये वैल्यू किसके बराबर है, मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन अगर इसको लैम्डा से करें यहाँ पर, तो इसका वैल्यू किसके बराबर हो गया, म्यू से बराबर है, क्वेश्चन में दिया है। Angle of minimum deviation equal to angle of prism, और ये किसके बराबर, एंगल ऑफ प्रिज्म के बराबर है, ए के। एंगल ऑफ प्रिज्म का वैल्यू क्या होता है, ए। तो ये इसको बोल रहे हैं एंगल किसका बोला, मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है। अब इसका वैल्यू किसके बराबर है, एंगल ऑफ प्रिज्म, जिसको ए बोलते हैं, ठीक है। फार्मूला क्या होता है, म्यू इक्वल टू, यहां पर ध्यान देखिए, म्यू इक्वल टू क्या होता है, म्यू इक्वल टू होता है साइन लैम्डा ये minimum plus A by two, minimum deviation का फार्मूला लिख रहे हैं साइन ए बाई टू, ये फार्मूला होता है म्यू इक्वल टू। जब क्वेश्चन में मिनिमम डेविएशन दिया होगा तो म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फार्मूला ये हो जाता है। अब यहां से वैल्यू रखते हैं, म्यू का वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, म्यू का वैल्यू 1.5 है, साइन ऐसे रहने देते हैं, और यहाँ पर ये वैल्यू दोनों ए लिखते हैं, A plus A upon two, तो ये ए आ जाएगा, टू ए बाई टू हो गया तो ए बचा ऊपर, और ये वैल्यू हुआ साइन ए बाई टू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है, क्वेश्चन में ध्यान से देखिए और इसको क्वेश्चन में सॉल्व करना है। अब यहाँ पर हम वैल्यू अगर यहाँ पर साइन ए है और नीचे साइन ए बाई टू है, तो इसको कैसे लिखेंगे यही देखना है इसमें क्वेश्चन में। 1.5 साइन ए का वैल्यू कैसे लिखते हैं, अच्छा ये बताइए साइन टू ए का फार्मूला याद है, sine two A equal to होता है two sine A into cos A, साइन टू ए का value two sine A into cos A होता है, तो साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, साइन ए इक्वल टू हो जाएगा two sine A by two into cos A by two. ये फार्मूला बहुत अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। जब भी क्वेश्चन में साइन ए का वैल्यू रख रहा है तो साइन ए इक्वल टू होता है two sine A by two cos A by two. Formula कहाँ से आएगा, साइन टू ए से आएगा, ठीक है। चलिए अब वैल्यू रख देते हैं, साइन ए की जगह पर रख देंगे two sine A by two cos A by two, ठीक है, डिवाइडेड बाई यहाँ पर था sine A by two, sine A by two से साइन ए बाई टू ये वाला कट गया, तो आंसर हमारा पास आया वन बाई वन पॉइंट फाइव बराबर two cos A by two, ठीक है। Cos A by two equal to cos A by two, calculation ध्यान देना, कैलकुलेशन में ही सारा, इसमें कैलकुलेशन में ही सारा कॉम्प्लेक्शन है, तो इसको ध्यान रखना है। कॉस ए बाई टू का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, one point five, one point five by two, one point five को थ्री बाई टू लिख सकते हैं, तो ये वैल्यू हो गया थ्री बाई फोर। साइन यहाँ पर कॉस है तो कॉस इनवर्स यहाँ पर लिख सकते हैं, A by two equal to क्या हो जाता है, cos inverse three by four, A equal to क्या आ जाएगा, two cos inverse three by four. Calculation देख लीजिए, कैलकुलेशन इसका, तो कॉस यहाँ पर जो हमको बताना था क्वेश्चन में एंगल ऑफ या prism angle, angle of refraction का वैल्यू बताना था, ये किसके बराबर होगा, तो एंगल ऑफ प्रिज्म का वैल्यू, ए का वैल्यू बताना, तो ए बराबर two cos inverse three by four, तो आंसर थर्ड आएगा ट्वेंटी वन में। ऑप्टिक्स किसमें आता है, ट्वेल्थ में आता है, ऑप्टिक्स का पार्ट ट्वेल्थ में एनसीईआरटी में है, तो ट्वेल्थ के पार्ट में ऑप्टिक्स आएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में कैलकुलेशन ध्यान रखना है, यहाँ पर साइन ए का वैल्यू हमको रखना होगा और यहाँ पर क्वेश्चन को जब भी सॉल्व करेंगे तो ध्यान रखेंगे कैलकुलेशन का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हो गया। क्वेश्चन नंबर इसके बाद है twenty two, question number twenty two, A light ray is incident on the interface of two medium at angle of 45 degree. It get refracted in second medium at angle of 30 degree. Then speed of light in second medium will be if first medium is air. तो हमें बताना है सेकंड मीडियम में स्पीड कितनी होगी, तो क्वेश्चन में हमको स्पीड का वैल्यू बताना है। चलिए देखें, अगर एक मीडियम इसको बना दें और यहाँ पर नॉर्मल है, A light ray is incident on the interface of two medium at angle of 45, यहाँ पर ये 45 एंगल से आ रहा है, तो ये एंगल हो गया 45 इंसिडेंट एंगल, और जब ये दूसरे मीडियम में गया तो यहाँ पर ये एंगल हो गया 30 डिग्री, ये एंगल हो गया 30 डिग्री।
दूसरे मीडियम में जो एंगल आया वो 30 डिग्री हो गया। हमको बताना है speed of light in second medium. ये ऊपर एयर है और इसमें कोई मीडियम है दूसरा मीडियम, हमको बताना है इसमें। चलिए अगर इसको हम लोग सॉल्व करें तो स्नेल्स लॉ लगा दें। यहाँ पर हम लोग क्या लगा दें, स्नेल्स लॉ। तो स्नेल्स लॉ क्या होता है, यहाँ का म्यू इंटू साइन 45, तो म्यू एयर है, एयर के लिए म्यू का वैल्यू 1, तो 1 इंटू साइन 45 इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ का म्यू इंटू साइन 30, तो यहाँ का म्यू क्वेश्चन में दे रखा है और ये म्यू हम पहले निकालें, म्यू इंटू साइन 45, स्नेल्स लॉ लगा दे रहे हैं। तो यहाँ पर म्यू का वैल्यू हमको मालूम हो गया, म्यू बराबर हो गया साइन 45, साइन 45 अपान साइन 30। वैल्यू रखते हैं, साइन 45 का वन बाई रूट टू और साइन 30 का वैल्यू वन बाई टू, तो वन बाई टू, टू पर चला गया, रूट टू हो जाएगा आंसर। तो म्यू का वैल्यू रूट टू आ गया। म्यू जो होता है वो किसके बराबर होता है, जो म्यू होता है वेलोसिटी ऑफ म्यू बराबर क्या होता है, सी बाई बी। म्यू क्या होता है, velocity in air upon velocity in medium. तो क्वेश्चन में हमको बताना है वेलोसिटी मीडियम में क्या होगा, तो वेलोसिटी मीडियम का वी एम है, तो वी एम की वैल्यू जो हो जाएगा सी बाई रूट टू हो जाएगा, C by root two. Medium की जो वेलोसिटी आएगी वो वेलोसिटी ऑफ लाइट का one by root two times हो जाएगा। तो वन बाई रूट टू करेंगे तो सी का वैल्यू हमको मालूम है, सी का वैल्यू कितना होता है थ्री इंटू टेन का पावर एट, और इसका रूट टू करना है हमें क्वेश्चन में, तो वेलोसिटी आ जाएगी मीडियम की रूट टू वन पॉइंट फोर से, तो वैल्यू लगभग टू पॉइंट समथिंग आएगा, तो two point one two into ten का पावर एट, तो आंसर आ जाएगा हमारा 22 में सेकेंड ऑप्शन। 22 में सेकेंड ऑप्शन, प्रियांशु बिल्कुल सही, सेकेंड ऑप्शन आएगा, चेक कर लीजिए। तो कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन अच्छा है। चलिए इसके बाद 22 के बाद क्वेश्चन नंबर 23, 23 में time taken by light to cross 4 millimetre thick glass slab of refractive index, index 3। तो मान लीजिए ये एक ग्लास है जिसका थिकनेस कितना है क्वेश्चन में 4 मिलीमीटर और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, म्यू का वैल्यू 3 है। इसमें से लाइट आ रही है और इसको कितने समय लगेगा इसको क्रॉस करने में, तो क्वेश्चन में समय निकालना है। तो समय बराबर होता है स्पीड, समय बराबर होता है डिस्टेंस अपान स्पीड। तो स-, दूरी कितनी लेंगे, थिकनेस है 4 मिलीमीटर, 4 मिलीमीटर को मीटर में बदल दिया और म्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे, थिकनेस कितनी हो जाएगी, म्यू टाइम्स हो जाएगी। थिकनेस 4 है और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर म्यू है तो म्यू टाइम्स इसमें दूरी हो जाएगी। स्पीड जो होती है स्पीड ऑफ लाइट रखना है थ्री इंटू टेन का पावर एट, म्यू का वैल्यू क्वेश्चन में 3 है तो ऊपर आ गया फोर इंटू टेन का power minus three into three upon three into ten का पावर एट, थ्री से थ्री कट गया, एट ऊपर गया माइनस हो जाएगा, तो फोर इंटू टेन का पावर माइनस इलेवन। तो आंसर जो आएगा वो फर्स्ट ऑप्शन आएगा 23 में first option, Kalpana first option, smart बिल्कुल सही फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है, तो सभी का इसमें फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है, बिल्कुल सही। अच्छा कलर इसमें नहीं समझ में आ रहा है, किस कौन सा कलर कह रहे हो, कलर व्हाइट या येलो?
रेड नहीं दिख रहा है। चलिए ये कलर चेक करते हैं। चलिए यहाँ पर कलर चेंज करते हैं। चलिए ग्रीन से करते हैं, इसमें दिखेगा। क्वेश्चन नंबर इसके बाद है 23 के बाद 24। An object is immerse in a liquid. किसी ऑब्जेक्ट को अगर हम लोग लिक्विड में डाल दें, in order that the object become invisible, और जो ऑब्जेक्ट हो वो क्या हो जाए, इनविजिबल हो गया, तो हमको बताना है इट शुड बी। तो इसका हमको बताना है कि इसका जो, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा या वो कैसा बिहेव करेगा। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, एक ऑब्जेक्ट को इमर्स करना है किसमें, लिक्विड में, लिक्विड में इमर्स करना है और ऑब्जेक्ट क्या हो जाए, इनविजिबल। तो ये तभी होगा जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो किसका, लेंस या ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो हो वो किसके बराबर हो जाए, जिस लिक्विड में डाला जा रहा है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर हो जाए। जब ऐसी कंडीशन होती है तो वो क्या हो जाएगा, वो इनविजिबल हो जाएगा। ऑब्जेक्ट क्या हो जाता है, इनविजिबल हो जाता है। तो हमको बताना था क्वेश्चन में कि, अ, ये कंडीशन कब होगी, तो कब होती है, इसका मतलब हुआ जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास या लेंस हो वो और लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो वो किसके बराबर हो जाए, 1 के बराबर हो जाए। दोनों का रेशियो क्या आ जाए, 1 आ जाए, तो जो है ऑब्जेक्ट क्या हो जाता है, इनविजिबल हो जाता है, प्लेन शीट ऑफ ग्लास की तरह वर्क करता है। तो हमको ये लगेगा बीच में कोई भी मीडियम नहीं है, ठीक है। तो जब भी ऐसा कंडीशन होगा तो ध्यान रखना है, इनविजिबल तभी होगा जब दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम हो जाए या उसका रेशियो 1 के बराबर हो जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर इसके बाद है 25, one of the refracting surface of the prism of angle 30 degree, prism angle 30 degree दिया है, इज सिल्वर्ड, इसको सिल्वर करना है, a ray of light incident at angle of 60 degree, incident angle question में दे रखा है 60 डिग्री, रिट्रेस इट्स पाथ, और पाथ कैसा करना है, रिट्रेस, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, पाथ जो होना है वो रिट्रेस होना है, पाथ कैसा होना है, रिट्रेस होना है। तो हमें बताना है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मटेरियल क्या होगा, म्यू का वैल्यू क्या होगा। तो ये हिंट ध्यान रखना, जब भी क्वेश्चन में रिट्रेस हो मतलब अपने पाथ पे वापस लौट आए, तो हमको यहाँ पर बताना है क्वेश्चन में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का वैल्यू क्या होगा। चलिए ध्यान से देखें, अगर एक प्रिज्म को लें, ये मान लेते हैं एक ऐसा प्रिज्म ले रहे हैं, ये प्रिज्म एंगल क्वेश्चन में दिया है वो है 30 डिग्री, प्रिज्म एंगल हो गया ए, ए का वैल्यू क्वेश्चन में 30, इसको बोलते हैं प्रिज्म एंगल। अब जो है रिट्रेस इट्स पाथ तभी होगा जब यहाँ पर रे जो है इससे टकराए इस सरफेस से और नॉर्मल जाए ऐसे टकरा के फिर वापस लौट आए। इसका मतलब इस सरफेस को अगर हम लोग मिरर की तरह यूज करें और सिल्वर कर दिया गया इस प्लेन सरफेस की तरह इसको यहाँ पर बना दिया, तो इसके कैसे आएगा, नॉर्मल जब पड़ेगा तो नॉर्मल लौटेगा, मतलब रिट्रेस होने के लिए जो भी मिरर होगा उस पर कैसे पड़े, नॉर्मल।
तो नॉर्मल इस पे पड़ा, ये पाथ इसे वापस लौट आए। तो हमको बताना है क्वेश्चन में कि क्वेश्चन बताना है हमें the refractive index of material, तो इसका बताना है प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। चलिए ये एंगल क्वेश्चन में दे रखा है, यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंट 60 है, तो ये एंगल कितना है 60, ये एंगल आर वन है। तो रिट्रेस इस पाथ होता है तो जब क्वेश्चन में are to का वैल्यू क्या हो जाए जीरो, जब are to का वैल्यू जीरो होता है तो रिट्रेस पाथ होता है, नॉर्मल जब होगा तो यहाँ पर are to का वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो। तो इसका मतलब हुआ आर वन का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, ए के बराबर हो जाएगा, क्योंकि हमको मालूम है R one plus R two मिलके क्या बनाता है, प्रिज्म एंगल ए के बराबर। Are to zero हो गया तो आर वन का वैल्यू ए के बराबर हो गया। चलिए ए का वैल्यू क्वेश्चन में कितना है 30 डिग्री। चलिए अब यहाँ पर स्नेल्स लॉ लगाए, इस सरफेस, इस सरफेस पे स्नेल्स लॉ लगा रहे हैं। म्यू साइन 60, म्यू का यहाँ पर एयर है तो साइन 1 इंटू साइन 60, एयर के लिए म्यू का वैल्यू 1 रखना होता है, तो म्यू यहाँ पर रखेंगे साइन 60 इक्वल टू, इस सरफेस पे म्यू का वैल्यू निकालना है साइन, और साइन आर वन, और साइन आर वन का वैल्यू कितना है 30, तो म्यू का वैल्यू यहाँ पर आएगा म्यू बराबर साइन 60 अपान साइन 60 अपान साइन 30। और क्वेश्चन में साइन 60 का वैल्यू रखना है हमें, साइन 60 का वैल्यू कितना होता है रूट थ्री बाई टू, और साइन 30 का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, टू से टू कैंसिल हो गया तो आंसर हमारा जो आएगा वो रूट थ्री आएगा। प्रियांशु सिंह बिल्कुल सही, प्रिज्म एंगल टू आर होगा जब रिट्रेस पाथ करेगा तो are to का वैल्यू जिस पाथ से रिट्रेस होगा वो जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, are to का वैल्यू वहां पर जीरो कर देंगे और स्नेल्स लॉ आगे वाले सरफेस पे लगा दिया तो आंसर जो आएगा रूट थ्री आएगा। तो आंसर जो आ रहा है वो सेकंड ऑप्शन आ रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा, नीट में जरूर आता है ऐसा क्वेश्चन। 25 सपना 25 का बी बिल्कुल सही answer, mister smart B option बिल्कुल सही है, ठीक है 25 प्रियांशु बी ऑप्शन। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26, 26 में बोला गया है refracting angle of prism is A and refractive index of material of prism is cot A by 2. The angle of minimum deviation, question में हमको बताना है मिनिमम डेविएशन का एंगल कितना होगा। तो हम लोग को मालूम है यहाँ पर कि जो मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन होता है तो उसके लिए जो म्यू लिखते हैं उसका फार्मूला क्या होता है, अभी लिखा था sine A plus minimum deviation by two upon sine A by two. ये फार्मूला मिनिमम डेविएशन के लिए हम लोग यूज करते हैं, फार्मूले को याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर वैल्यू ध्यान से रखें, जो यहाँ पर रिफ्रैक्टिंग इंडेक्स है उसका वैल्यू कॉट ए बाई टू है, तो म्यू का वैल्यू यहाँ पर कॉट ए बाई टू रखना है, cot A by two equal to sine A plus, और यहाँ पर प्रिज्म एंगल ए है और यहाँ पर प्रिज्म एंगल ए है तो यहाँ पर साइन हो गया ए प्लस minimum deviation upon two, नीचे कितना हो गया साइन ए बाई टू। ध्यान से देखें इसको, cot A by two, cot का वैल्यू होता है कॉस, कॉस अपान साइन, तो कॉट ए बाई टू बराबर हो गया cos A by two upon sine A by two. तो इसकी जगह पर हमने ये वैल्यू रख दिया और ये पूरा वैल्यू ऐसे ही रिपीट हो जाएगा। साइन ए बाई टू से साइन ए बाई टू कट जाएगा, तो हमारे पास जो फार्मूला बना, जो फार्मूला बनेगा वो हो जाएगा cos A by two equal to, calculation ध्यान से देखिएगा कैसे हो रहा है, cos A by two equal to हो गया sine A plus minimum deviation by two, ठीक है। अब कॉस ए बाई टू को हम लोग लिख सकते हैं, इस वैल्यू को ध्यान से देखें, इसको हम लिख सकते हैं कॉस ए जो आता है वो cos A by two, sine ninety minus theta जो होता है कॉस थीटा के बराबर होता है, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं साइन 90 माइनस का थीटा इक्वल टू, ये देखिए वैल्यू ये ऐसे ही रहेगा, बस हमने क्या बदल दिया क्वेश्चन में, हमको यहाँ पर कॉस ए बाई टू दिया था, तो हम कॉस की वैल्यू साइन के फॉर्म में लाना है, तो cos 90 minus theta equal to cos theta, तो यहाँ पर ये वैल्यू आ गया। अब यहाँ पर ये साइन और ये साइन हट जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास 90 minus A by two, 90 minus A by two equal to हमारे पास वैल्यू आएगी, यहाँ पर जो वैल्यू आई है वो A plus minimum deviation by two, minimum deviation by two हुआ, टू इससे मल्टीप्लाई हो गया, तो हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या हो जाएगी, तो ये हो जाएगा 180, 180 माइनस का, माइनस का ए बराबर लैम्डा मिनिमम, ठीक है, प्लस ए, प्लस ए, टू से टू इधर वाला कट जाएगा, यहाँ पर टू था, ये टू से इधर मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो टू से ये आ गया, ये आ गया, ठीक है, यहाँ पर ए आ जाएगा, ये वाला ए इधर आके क्या हो जाएगा, ए वाला ए आके इधर जुड़ गया, तो यहाँ पर लैम्डा मिनिमम डेविएशन का वैल्यू माइनस ए, ये ए है, इधर आके माइनस हो जाएगा तो माइनस टू ए बराबर क्या आ जाएगा लैम्डा मिनिमम। तो डेविएशन का वैल्यू बताना था 180 माइनस का जो आंसर आएगा टू ए, तो 180 माइनस टू ए, तो आंसर जो होगा 26 में फोर्थ ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर ध्यान से देखें, जो आंसर आएगा वो 26 में फोर्थ ऑप्शन आ रहा है, Kalpana D option fourth option आएगा, ठीक है, 26 में fourth option. Question number seven twenty seven, total internal reflection takes place when light is, तो टी आई आर कब होता है, क्वेश्चन में हमको बताना है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब होता है। T I R total internal reflection तब होता है, कंडीशन ध्यान रखनी है कि जब भी रे कहां से जाए, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन तब होता है जब रे जो है डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाए, डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाए, और जो क्रिटिकल एंगल का वैल्यू होता है यहाँ पर, जो यहाँ पर क्रिटिकल एंगल, जो इंसिडेंट एंगल होगा क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए, इंसिडेंट एंगल का वैल्यू क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए तो टीआईआर होगा। इंसिडेंट एंगल का वैल्यू क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होगा तभी टीआईआर होगा। तो आंसर हमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब होगा तो बताना है। वन कॉन्केव मिरर, तो मिरर में नहीं, air on plane glass surface at contain, तो डेंसर से रेयर, तो डेंसर से रेयर में ऑप्शन कौन है, from inside glass plate water at the certain given, तो यहाँ पर इनसाइड ग्लास प्लेट वाटर से ग्लास वाले प्लेट में, तो डेंसर से रेयर में जानी चाहिए, तो चौथा ऑप्शन सही है। फोर्थ ऑप्शन होगा डेंसर टू रेयर मीडियम, बिल्कुल सही आंसर 27 में फोर्थ। चलिए क्वेश्चन नंबर इसके बाद है 28, the splitting of white light, splitting of white light into several colour, तो व्हाइट लाइट का सेवरल कलर में टूटना क्या कहलाता है, प्रिज्म से, तो अभी बताया था ये कहलाता है हमारा डिस्पर्सन। प्रिज्म से, प्रिज्म से जो लाइट कलर है डिफरेंट व्हाइट लाइट अगर डिफरेंट किसमें टूटे, कलर में टूटे, स्प्लिट करे, तो ये जो कलर डिफरेंट कलर में टूटता है इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं डिस्पर्सन, डिस्पर्सन, ठीक है। तो आंसर जो होगा डिस्पर्सन होगा 28 का। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 29, rainbow is a form due to combination of, हमको बताना है रेनबो जो है वो किसके कॉम्बिनेशन से बनता है, तो बताइए यहाँ पर रेनबो जो है उसमें रेनबो जो होता है वो रिफ्रैक्शन और रिफ्रैक्शन और इसमें यहाँ पर, यहाँ पर डिस्पर्सन एंड टोटल ऑप्शन जो है रिफ्रैक्शन है, एब्जॉर्प्शन है, डिस्पर्सन है, रिफ्रैक्शन एंड स्कैटरिंग है, dispersion and total internal reflection है। तो 29 में हमको बताना है इसमें क्या होगा। तो देखिए ध्यान से 29 में क्या होता है, यहाँ पर जो रेनबो होता है उसमें क्या होता है, एक होता है प्राइमरी रेनबो और एक होता है सेकेंडरी रेनबो। ये जो होता है टीआईआर होता है, इसमें क्या होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी होता है और क्या होता है यहाँ पर रिफ्रैक्शन होता है, रिफ्रैक्शन और टीआईआर होता है। तो यहाँ पर प्राइमरी रिफ्रैक्शन और प्राइमरी रेनबो सेकेंडरी रेनबो में यहाँ पे कितना होता है, प्राइमरी में जो होता है 2 रिफ्रैक्शन होता है और 1 टीआईआर होता है, जबकि सेकेंडरी में 2 रिफ्रैक्शन होता है और 2 टीआईआर होता है। तो आंसर जो होगा उसमें टीआईआर और रिफ्रैक्शन होना चाहिए, तो यहाँ पर डिस्पर्सन या रिफ्रैक्शन होना चाहिए। 29 में फोर्थ ऑप्शन सही होगा।
डिस्पर्सन, रिफ्रैक्शन और टीआईआर, ठीक है। तो आंसर जो होगा टीआईआर जो होता है वो तो रिफ्रैक्शन या डिस्पर्सन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का रिजल्ट होता है। चलिए 29 के बाद 30, principle behind optical fibre. Optical fibre का प्रिंसिपल किस, अ, प्रोसेस पे होता है? तो ऑप्टिकल फाइबर जो होता है वो टीआईआर के कॉन्सेप्ट पे होता है। तो टीआईआर कॉन्सेप्ट पे हम लोग तीन चीज पढ़ते हैं। एक तो हम लोग पढ़ते हैं मिराज, मिराज पढ़ते हैं, और दूसरा क्या पढ़ते हैं, अभी हम लोग ने पढ़ा था डायमंड का कट जो होता है वो किसके कारण चमकता है, तो डायमंड का कट वाला ये भी होता है टीआईआर के कारण। और एक हम लोग में और एक हम लोग पढ़े हैं लूमिंग, तो लूमिंग जो होता है वो भी किसके कारण होता है, टीआईआर के कारण होता है। तो ऑप्टिकल फाइबर भी जो होता है वो टीआईआर होता है। तो यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर, लूमिंग, डायमंड का कट पार्ट, कट होके जो चमकना होता है, ये सब जो होता है, सब जो होता है टीआईआर के कारण होता है। तो याद रखना टीआईआर के जो कॉन्सेप्ट है हम लोग मिराज में पढ़ते हैं, डायमंड के कट में पढ़ते हैं, लूमिंग में पढ़ते हैं और ऑप्टिकल फाइबर में पढ़ते हैं। तो आंसर जो होगा वो सेकंड होगा, 30 का सेकंड ऑप्शन। चलिए इसके बाद है question number 31, the transverse nature of light shown by. Transverse nature, तो ट्रांसवर्स नेचर हम लोग किसमें पढ़ते हैं, पोलराइजेशन में। तो 31 में जो आएगा वो कितना आएगा, पोलराइजेशन के कारण हम लोग पढ़ते हैं कि जो लाइट थी वो ट्रांसवर्स नेचर की थी। तो पोलराइजेशन जब पढ़ेंगे और उसमें हम लोग ये चीज पढ़े थे कि ये ट्रांसवर्स नेचर को प्रूव किया था। चलिए इसके बाद है question number 32, the thin prism P one with angle of 4, तो प्रिज्म एंगल 4 यहाँ पर दिया है, प्रिज्म का angle 4 degree and glass refractive index 1.5 is combined with another thin prism P2 made from glass of refractive index 1.72 to produce dispersion without deviation. तो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको ध्यान रखना, डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन। यहीं से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। हर क्वेश्चन में कोई ना कोई हिंट होता है, हर क्वेश्चन में एक हिंट होता है, तो उस क्वेश्चन में हमको ध्यान रखना है कि वो हिंट कहाँ पर है। तो यहाँ पर ध्यान रखो, dispersion without deviation, dispersion without deviation इसका मतलब है जो डेविएशन है वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। और डेविएशन का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, ए म्यू माइनस वन। पहले अगर प्रिज्म के लिए ए वन म्यू वन, तो ये दूसरे प्रिज्म के लिए A two mu two minus one. तो यहाँ पर डिस्पर्सन विदाउट डेविएशन, तो डेविएशन क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। चलिए वैल्यू रखते हैं, प्रिज्म एंगल ए वन यानी ये 4 है, म्यू वन कितना है 1.54 माइनस वन है, इक्वल टू ए टू हमको निकालना है क्वेश्चन में, म्यू टू का वैल्यू 1.72 है, माइनस वन करेंगे तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ए टू का जो वैल्यू आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, 3 डिग्री। तो आंसर में जो आएगा 32 में थर्ड ऑप्शन आएगा, बिल्कुल सही है, Priyanshu Singh third option, Sapna third option, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर आ रहा है वो थर्ड ऑप्शन आएगा। चलिए इसके बाद है question number thirty three, thirty three, Two transparent medium A and B are in contact. Question में दो ट्रांसपेरेंट मीडियम अगर आपस में कांटेक्ट में हो, velocity of the light in A is two into ten का power eight and B is two point ten का टू पॉइंट फाइव इंटू टेन का power eight. The critical angle for which ray going from A to B, तो हमें बताना है क्वेश्चन में क्रिटिकल एंगल का वैल्यू क्या होगा। तो क्रिटिकल एंगल को हम लोग साइन सी से लिखते हैं और साइन सी का वैल्यू वन अपान म्यू और mu denser with respect to rare ये होता है। तो इसको हम लोग और सॉल्व करें तो ये फार्मूला बना वन अपान, यहाँ पर म्यू जो है वो हो गया mu denser upon mu rare, ठीक है, ये वैल्यू हुआ। म्यू का वैल्यू वेलोसिटी के इनवर्स में होता है, तो यहाँ पर velocity denser upon velocity rare हो गया, तो ये फार्मूला हो गया। तो क्रिटिकल वैल्यू, जब भी क्वेश्चन में क्रिटिकल वैल्यू निकालना हो या क्रिटिकल एंगल निकालना हो तो जो वैल्यू कम हो लो अपान हाई कर देंगे। जब भी क्वेश्चन में क्रिटिकल वैल्यू का निकालेंगे तो जो वैल्यू कम है उसकी वैल्यू ऊपर रखना है और जो हाई होगा नीचे रखें। तो यहाँ पर वेलोसिटी की वैल्यू दी है, वेलोसिटी की ये वैल्यू कम है और ये वाली वैल्यू ज्यादा है, तो कोई कम वाली ऊपर रखनी है तो लो टू इंटू टेन का पावर एट हो गया और हाई की वैल्यू नीचे रखनी है, ये वैल्यू हो गया टेन का पावर, तो ट्वेंटी अपान ट्वेंटी फाइव यानी फोर बाई फाइव। तो साइन सी का वैल्यू फोर बाई फाइव, तो साइन, तो सी का वैल्यू क्या हो जाएगा, sine inverse, sine inverse four by five. तो कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है ये कि जो क्रिटिकल एंगल होता है वो लो अपान हाई होता है, लो अपान हाई। अगर वेलोसिटी दिया है तो पहले जो कम वाली वेलोसिटी है नीचे हाई वाली वेलोसिटी रखना है। अगर म्यू का वैल्यू दिया है तो नीचे ऊपर रखेंगे म्यू का कम वाली वैल्यू अपान हाई वाली वैल्यू। तो जब भी क्वेश्चन में साइन सी निकाल लेंगे तो ध्यान रखना है यहाँ पर कि वैल्यू जो आती है लो अपान हाई से निकल आएगा, तो आंसर जो होगा सेकंड ऑप्शन 33 में सेकंड ऑप्शन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन नंबर 34 में हमको बताना है ray of light containing both red and blue light incident on the refracting surface of the prism, then हमको बताना है कौन सा कलर मिनिमम डेविएशन या मैक्सिमम डेविएशन के शो करेगा। प्रिज्म में से एक अगर कलर रेड और व्हाइट ब्लू लाइट को डाले तो हमको मालूम है जो डेविएशन होता है उसका फार्मूला होता है म्यू, डेविएशन का फार्मूला म्यू माइनस वन या ए म्यू माइनस वन होता है। तो deviation directly proportional to mu होता है, म्यू जिसका ज्यादा होगा और म्यू जो होता है वेवलेंथ के इनवर्स का रिलेशन होता है, तो डेविएशन प्रोपोर्शनल टू म्यू या वन अपान लेमडा, जिसका वेवलेंथ ज्यादा होगा उसका डेविएशन कम होगा। तो रेड कलर का, रेड कलर का लेमडा ज्यादा होता है ब्लू से, इसलिए डेविएशन जो होगा रेड कलर का डेविएशन क्या होगा, जो रेड कलर का डेविएशन होगा वो ब्लू कलर के डेविएशन से कम होगा, ठीक है। तो डेविएशन किसका ज्यादा होगा, डेविएशन ब्लू कलर का ज्यादा होगा क्योंकि उसका वेवलेंथ कम है, जिसका वेवलेंथ कम होता है उसका डेविएशन ज्यादा होगा। तो आंसर जो होगा थर्टी फोर्थ में थर्ड ऑप्शन आएगा, तो थर्ड ऑप्शन सही है इसमें, कल्पना बिल्कुल सही, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर प्रियांशु थर्ड ऑप्शन, स्नेहल उपाध्याय थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही। चलिए इसके बाद जो है 34 के बाद question number 35, condition of achromatism, condition of achromatism for two lenses. तो एक्रोमेटिक ये क्या होता है? ये होता है क्रोमेटिक एब्रिएशन को, एक्रोमेटिक जो होता है उसको क्या करते हैं, क्रोमेटिक एब्रिएशन जो होता है उसी को बोलते हैं एक्रोमेटिज्म। इसको दूर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, दो लेंस को आपस में जोड़ देते हैं। जब दो लेंस को आपस में यहाँ पर जोड़ेंगे तो हमको बताना है जो कंडीशन एक्रोमेटिज्म की कंडीशन क्या होती है। तो कंडीशन क्या होती है, जो इसका यहाँ पर जो डिस्पर्सन होता है या डिस्पर्सिव पावर जो होता है, डिस्पर्सिव पावर का जो रेशियो होता है वो किसके बराबर होता है, वो यहाँ फोकल लेंथ के रेशियो के प्रोपोर्शनल में आता है। तो dispersive power equal to dispersive power का रेशियो माइनस फोकल लेंथ के रेशियो के बराबर होता है। तो यहां से जो वैल्यू आती है वो क्या आ जाती है, dispersive power into F two equal to क्या हो जाएगा, डिस्पर्सिव पावर दूसरे का फोकल लेंथ पहले का इक्वल टू जीरो। तो ये कंडीशन एक्रोमेटिज्म की कंडीशन होता है, बहुत अच्छे से इसको याद रखना है। एक्रोमेटिज्म की कंडीशन यहाँ पर होती है, तो इसको ध्यान रखना है। पहले वाले का डिस्पर्सिव पावर, दूसरे वाले का फोकल लेंथ प्लस दूसरे वाले का डिस्पर्सिव पावर और पहले वाले का फोकल लेंथ का सम जीरो के बराबर होता है। तो पहला ऑप्शन दिया है तो ये तो गलत हो गया, एफ टू दिया है अगर यहाँ पर एफ, तो ये तो गलत हो गया। F one omega one F one ये भी गलत हो गया, ओमेगा वन एफ टू होना चाहिए। अब यहाँ पर देखें ओमेगा वन ये भी गलत हो गया, तो चौथा ऑप्शन सही हो गया। तो omega one F two, F one F two इधर जीरो से मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, तो यही क्वेश्चन आ जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन सही है, थर्टी फाइव में फोर्थ ऑप्शन सही है, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव के बाद थर्टी सिक्स। चलिए ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में बोला गया है two thin convex lens of focal length F one and F two are placed at a distance of D for the power of the combination to be zero. Power का वैल्यू क्या करना है, कॉम्बिनेशन का जो पावर है अगर वो जीरो के बराबर हो जाए then separation D should be equal to, तो हमको बताना है डी की वैल्यू क्या होनी चाहिए जिससे कॉम्बिनेशन का जो पावर है वो जीरो हो जाए। अच्छा, दो थिन कॉन्वेक्स लेंस को जब हम लोग क्या कर दें, उनको अगर डी दूरी पे रखें तो दो कॉन्वेक्स लेंस अगर डी दूरी पे रखें तो हमको मालूम है जो कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ होता है उसका फार्मूला क्या होता है। कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ होता है वो होता है one upon F one plus one upon F two minus का D upon F one F two, ठीक है। वन अपान एफ को बोलेंगे पावर, तो पूरे पावर को हम यहां लिख सकते हैं ऐसे one upon F one plus one upon F two minus का D upon F one F two. Question में पावर को क्या करना है, पावर को जीरो करना है। कॉम्बिनेशन का पावर क्या होना चाहिए, क्वेश्चन में बोला है जीरो होना है, तो कॉम्बिनेशन का पावर अगर जीरो हो जाए तो हमको बताना है डी का वैल्यू क्या हो। तो ये अगर जीरो करें तो यहां से ध्यान से देखें, तो हमारे पास वैल्यू आई one upon F one plus one upon F two equal to D upon F one F two. और डी की वैल्यू यहाँ पे क्या रख दें, डी की वैल्यू अगर F one plus F two रख दें, या इसको ऐसे सॉल्व कर लें, एफ वन यहाँ पर एलसीएम लेंगे एफ वन एफ टू, तो ऊपर वैल्यू आएगी F one plus F two upon F one into F two बराबर आएगा D upon F one F two. तो F one F two F one F two से कट गया, तो डी का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, डी का वैल्यू हो जाएगा F one plus F two. तो आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स में सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, थर्टी सिक्स में सेकंड, बिल्कुल सही सपना, थर्टी सिक्स में second, smart B Priyanshu second option, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए इसके बाद है question number thirty seven, what focal length, question में बताना है what focal length should the reading spectacle have the for a person to whom the least distance of the distinct vision is 50 centimeter। तो अगर least distance of distinct vision का वैल्यू 50 सेंटीमीटर है तो हमको बताना है कि उसको कौन सा फोकल लेंथ का यूज होना है, किस फोकल लेंथ के हमको यूज करना है जिससे वो क्या पढ़ पाए, पढ़ पाए least distance of distinct vision अगर 50 है तो। तो बताओ इसको ये कौन सी डिजीज है, ये जो हमको डिजीज है ये कौन सी डिजीज है, कोई इसका आंसर बताएगा? अगर least distance of distinct vision मतलब डी का वैल्यू कितना हो जाए, डी का वैल्यू अगर 25 से ज्यादा हो जाए, जैसे कि क्वेश्चन में अगर ज्यादा हो जाए तो ये कंडीशन कहलाती है हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया। और ये डिजीज में हम लोग पास वाली दूरी को नहीं पढ़ पाएंगे, यानी पास में रखे हुए ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाते, दूर वाले को हम लोग देख लेते हैं, बस पास वाले को नहीं देख पाते। तो यहाँ पर हमको जो लीस्ट डिस्टेंस है वो उसका 25 से बढ़ के 50 हो गया, तो हमको लेंस का फोकल लेंथ निकालना है, तो वन अपान एफ बराबर one upon V one upon U से निकलेगा। यहाँ पर v का वैल्यू निगेटिव रखना होता है, u का भी वैल्यू निगेटिव रखना है। अब v क्या होता है, u क्या होता है, v क्या होता है और u क्या होता है। जो u होता है उसको बोलते हैं वन टू सी, जिसको हम लोग देखना चाहते हैं वन टू सी। तो क्वेश्चन में जो वन टू सी है वो u लेना है। v जो होता है, v को बोलते हैं एबल टू सी, जिसको हम लोग देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में हम लोग कितना देखना चाहते हैं, 50 सेंटीमीटर हम लोग देख रहे हैं, तो ये तो v है, तो यहाँ पर v का वैल्यू 50 है, ये वाला वैल्यू v है। और हम लोग क्या देखना चाहते हैं, इसको रीडिंग स्पेक्टिकल, तो इसका मतलब हम 25 को देखना चाहते हैं, तो u रखेंगे यहाँ पर 25, वैल्यू रखते हैं one upon F equal to one upon V, और माइनस में रखेंगे v का वैल्यू हमको रखेंगे 50 माइनस u का भी वैल्यू माइनस रखेंगे और कितना रखेंगे 25। सॉल्व करेंगे तो f का वैल्यू यहाँ पर कितना आ जाएगा 50। तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगा वो 50 सेंटीमीटर 37 में जो वैल्यू आएगी 50 आ जाएगी, ठीक है। तो जो हम लोग यहाँ पर लेंस यूज करेंगे वो कौन सा लेंस यूज करेंगे, कौन सा? यहाँ पर कॉन्वेक्स लेंस का यूज करेंगे। एफ का वैल्यू प्लस में आया, प्लस का मतलब होता है कॉन्वेक्स लेंस। तो हाइपरमेट्रोपिया में हम लोग लेंस यूज करते हैं, लेंस जो यूज करते हैं वो कॉन्वेक्स लेंस होता है और उसकी फोकल लेंथ निकालने का तरीका वन अपान एफ से निकलेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 हो गया। Question number 38, mark the correct statement. कौन सा स्टेटमेंट सही है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। Plane mirror can never form a real image. Plane mirror कभी भी रियल इमेज नहीं बनाएगा। क्या ये सेंटेंस सही है? तो ये सेंटेंस गलत है। कैन लिख दिया, नेवर, नेवर नहीं बनाता है। हमेशा जो प्लेन मिरर होता है उसका जो कंडीशन होता है वर्चुअल बनाएगा, वर्चुअल बनाता है तो इरेक्ट भी बनाता है, वर्चुअल होता है, इरेक्ट होता है, और ये रियल इमेज भी बनाता है, ये रियल भी बनाता है और उसकी कंडीशन भी है इसमें, रियल ये इमेज बनाता है। कब? जब ऑब्जेक्ट कैसा हो, वर्चुअल ऑब्जेक्ट। तो पहला सेंटेंस गलत है। अगर से-, आ, रियल इमेज बनेगी जब वर्चुअल ऑब्जेक्ट के लिए रियल इमेज बनाती है, वर्चुअल ऑब्जेक्ट हो तो प्लेन मिरर ये रियल इमेज भी बनाती है, तो आंसर गलत हो गया पहला। दूसरा, concave mirror has magnification less than 1 if it is produces virtual image. Concave mirror की वैल्यू, एम का वैल्यू वर्चुअल इमेज के लिए, कॉन्केव मिरर वर्चुअल इमेज जब बनाएगा तो उसका मैग्निफिकेशन का वैल्यू 1 से कम है। क्या ये आंसर सही है? तो एम का वैल्यू क्या होना चाहिए, एम का वैल्यू मैग्निफिकेशन का वैल्यू ज्यादा होता है। जब कॉन्केव मिरर से इमेज बनती है और वर्चुअल इमेज बनती है तो वर्चुअल इमेज बड़ी बनती है, तो एम का वैल्यू मैग्निफिकेशन 1 से ज्यादा होता है, तो ये भी गलत हो गया। तीसरा option, magnification for convex mirror may be less और ग्रेटर देन 1। मैग्निफिकेशन कॉन्वेक्स मिरर में मैग्निफिकेशन का वैल्यू 1 से कम या 1 से ज्यादा होता है। कभी भी कॉन्वेक्स लेंस अपने से बड़ा इमेज नहीं बनाता, कॉन्वेक्स लेंस में ऑब्जेक्ट से बड़ा इमेज नहीं बनता है, इसका मतलब एम का मैग्निफिकेशन का वैल्यू हमेशा 1 से कम होगा, तो मैग्निफिकेशन हमेशा 1 से कम होता है किसमें, कॉन्वेक्स मिरर में। तो आंसर है इसमें ये भी गलत हो गया। चौथा option, plane mirror form real image of virtual object सही है। प्लेन मिरर जो होता है वर्चुअल ऑब्जेक्ट के लिए जो रियल इमेज बनाएगा, वर्चुअल ऑब्जेक्ट के लिए प्लेन मिरर कैसा बनाता है, रियल इमेज बनता है, जबकि रियल ऑब्जेक्ट के लिए वर्चुअल इमेज बनाता है, रियल ऑब्जेक्ट के लिए वर्चुअल इमेज बनाता है, तो ऑप्शन फोर्थ सही है। तो सारे ऑप्शन को ध्यान से देख लेंगे। वर्चुअल ऑब्जेक्ट के लिए हम लोग रियल इमेज बनता है वो प्लेन मिरर में होगा। चलो क्वेश्चन नंबर 39, और यहाँ पे बताना है कॉन्वेक्स, एक कॉन्वेक्स लेंस को कट किया जा रहा है जिसकी फोकल लेंथ है 20 सेंटीमीटर और इसको दो इक्वल पार्ट में कट किया गया, टू इक्वल पार्ट में, और यहाँ पर जो बना हुआ है the two part are then put in contact, जब कट किया ऐसे कट किया गया, बीच से ऐसे कट कर दिया और दोनों पार्ट में जब कट हुआ और आपस में ऐसे जोड़ दिया गया, तो इसके लिए फोकल लेंथ की वैल्यू, कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ क्या आएगी, what is the focal length of combination, focal length combination की क्या हो जाएगी।
तो जब हम लोग लेंस को ऐसे कट करेंगे तो इसकी फोकल लेंथ डबल हो जाएगी इसकी, तो फोकल लेंथ क्या होगा, टू एफ टू एफ हो गया। और इसको आपस में जब हम लोग जोड़ेंगे तो देखो वन अपान एफ कंबाइंड का फोकल लेंथ हो गया one upon F one plus one upon F two, combined focal length का फार्मूला। ठीक है, वैल्यू रखते हैं one upon F one, F one की वैल्यू क्या रखेंगे टू एफ, और एफ टू का भी value one upon two F रखेंगे। ये वैल्यू क्या हो जाएगी वन अपान एफ के बराबर हो जाएगी। यानी जो कंबाइंड फोकल लेंथ आएगी, कंबाइंड फोकल लेंथ की जो वैल्यू आ जाएगी वो फोकल लेंथ के बराबर हो जाएगी। और फोकल लेंथ कितनी है क्वेश्चन में, फोकल लेंथ थी ट्वेंटी, तो आंसर कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो आंसर जो आ जाएगी फोर्थ आएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर, थर्टी नाइन में फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, यहाँ पर थर्टी नाइन में जो आंसर आएगा क्या आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन, थर्टी नाइन में फोर्थ। तो यहाँ पर ध्यान से देखें, जब भी इसको कट करेंगे, अगर इससे इसको परपेंडिकुलर करते हैं प्रिंसिपल एक्सिस से, तो जो फोकल लेंथ होती है वो डबल हो जाती है। और जब फोकल लेंथ डबल हो गई तो कंबाइंड की हमको बताना था फोकल लेंथ, तो कंबाइंड का फोकल लेंथ का formula one upon F equal to one upon F one plus one upon F two हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में थर्टी नाइन हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी को देखिए। A parallel beam of light is incident on a system of two convex lens of focal length f1 20 centimeter and f2 is equal to 10 centimeter. What should be the distance between the two lenses so that ray after ray after refraction from both the lens pass undeviated? तो यहाँ पर ये लाइन ध्यान रखना है कि जो लेंस से रे पास हो रही है दोनों से वो अनडेविएटेड हो। तो अनडेविएटेड कब होगा, कब होगा? रिफ्रैक्शन जब हो और अनडेविएटेड कंडीशन हो। इसका मतलब जो रे आ रही थी, रे जो आ रही थी वो ऐसे ही जाए, ऐसे और ऐसे निकल जाए, तो अनडेविएटेड इसको बोलेंगे अनडेविएटेड। जो पाथ है उसमें कोई भी डेविएशन ना हो, जिस पाथ से आ रहा था रे ऐसे आ रही थी तो सीधी सीधी ऐसे ही चली जाए, तो इसको बोलेंगे अनडेविएटेड। तो इसका मतलब है, तो हमको क्वेश्चन में बताना है कि जो दूरी होगी डिस्टेंस बिटवीन टू लेंस, तो दूरी कितनी हो कि अनडेविएटेड हो जाए। तो अनडेविएटेड कंडीशन क्या होनी चाहिए कि मतलब यहाँ पर जो कंबाइंड की फोकल लेंथ है वो क्या हो जाए, इनफाइनाइट। क्योंकि इनफाइनाइट से जब रे पैरेलल चलती है और तो वो कैसे जाएँगी, तो यहाँ पर अगर इनफाइनाइट पे रखेंगे तो इनफाइनाइट पे ऐसे बनेगा ऑब्जेक्ट। अगर ऑब्जेक्ट कहाँ पे हो, फोकल लेंथ यहाँ पर ध्यान से देखें, हमको बताना है इनके बीच का दूरी और जो रे है वो कैसी हो, अनडेविएटेड, मतलब पैरेलल ऐसे निकल जाए। तो फोकल लेंथ का फार्मूला अभी हम लोग कॉम्बिनेशन का पढ़ चुके हैं। फोकल लेंथ का फार्मूला क्या होता है, फोकल लेंथ का फार्मूला वन अपान एफ वाला फार्मूला लगाना है यहाँ पर। चलिए तो <clears throat> फोकल लेंथ लिखिए, कंबाइंड का focal length equal to one upon F one plus one upon F two minus का D upon F one F two होता है।
फोकल लेंथ कितनी रखें, फोकल लेंथ कितनी रखें, कंबाइंड की फोकल लेंथ कितनी हो, इनफाइनाइट। तो यहाँ पर इनफाइनाइट अगर हो जाए तो यहाँ पर ये वन अपान इनफाइनाइट हो गया, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसके बाद one upon F one, F one का वैल्यू ट्वेंटी, एफ टू का वैल्यू कितना रखना है टेन, माइनस का डी ट्वेंटी इंटू टेन यानी टू हंड्रेड हो गया। ये वैल्यू कितनी आ गई जीरो। तो यहाँ पर डी अपान टू हंड्रेड का वैल्यू किसके बराबर हो गया, डी अपान टू हंड्रेड का वैल्यू वन अपान ट्वेंटी और टेन, तो यहाँ पर ट्वेंटी एलसीएम हो गया, कितना आ जाएगा one plus two three upon twenty, twenty से ये जीरो और ये हंड्रेड हो गया, तो डी का वैल्यू कितना आ जाएगा, डी का वैल्यू कितना आ जाएगा थर्टी, टू से टू कट जाएगा टेन इंटू थ्री तो थर्टी सेंटीमीटर। तो डी का वैल्यू यहाँ पर दोनों पूछा था डी की वैल्यू, तो थर्टी सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर्टी में सेकंड ऑप्शन थर्टी सेंटीमीटर, ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन में जो बोला था दूरी निकालना था दोनों लेंस के बीच का दूरी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन यहाँ पर बताना है एक्रोमेटिज्म, अभी बताया था एक्रोमेटिज्म क्या होता है। Achromatic combination is to be obtained using a convex and concave lens. Convex और कॉन्वेक्स, कॉन्केव और कॉन्वेक्स लेंस को आपस में मिला दें और इससे कॉम्बिनेशन जो बनेगा उसको बोलेंगे एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन। तो दो लेंस जब चूज करते हैं तो फार्मूला भी हमने पढ़ा था कि डिस्पर्सिव पावर का जो रेशियो होता है वो फोकल लेंथ के रेशियो के बराबर होता है ओमेगा वन। यहाँ पर इसको लिखेंगे डिस्पर्सिव पावर वन का, जिसको ऐसे भी लिख सकते हैं माइनस का P two upon P one, अगर इसको किस पे लिखें पावर के फॉर्म में। तो यहाँ पर हमको बताना है क्वेश्चन में कौन सा ऑप्शन सही है, दे आर पावर इक्वल, क्या पावर के वैल्यू सेम हो, गलत है। एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन के लिए ये कॉम्बिनेशन होना चाहिए, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इक्वल हो ये गलत है, पावर इक्वल हो ये गलत हो, तो चौथा ऑप्शन होगा। कैसे होगा देखो, omega one into P one equal to क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड के फॉर्म में लिखना है, माइनस का omega two into P two, तो ये वैल्यू हो जाती है। मैग्नीट्यूड लेंगे तो साइन हटा देंगे और यहाँ पर साइन हटा देंगे तो omega one, the product of their power, power और डिस्पर्सिव पावर का जो प्रोडक्ट है वो क्या होना चाहिए, वो इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ पर ये आंसर आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर प्रियांशु 41 में फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। मधुरदीप यहाँ पर प्रियांशु फोर्थ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इसके बाद है 41 हो गया, 42, 42 का आंसर देखिए, 42, light of certain colour has 2000 wave to the millimetre in air, what will be the wavelength of this light in a medium of refractive index 1.25। देखिए यहाँ पर दो, यहाँ कितनी दूरी पे, 1 मिलीमीटर की दूरी पे, 1 मिलीमीटर की दूरी पे 2000 वेव है, 2000 वेव है इसमें, ठीक है। तो हमको बताना है वेवलेंथ कितनी होगी। तो एयर में जो वेवलेंथ आएगी वो क्या हो जाएगी, दूरी, दूरी कितनी है 1 मिलीमीटर मतलब 1.3 मीटर, और उसमें कितनी वेवलेंथ है, तो इससे वेवलेंथ आ गई एयर में, वेवलेंथ आ गई एयर में। हमें क्वेश्चन में बताइए ये वैल्यू कितनी आ गई, 5000 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। हमको बताना what be the wavelength of light in medium, wavelength जो है किसी मीडियम में वेवलेंथ बताएँ, तो वेवलेंथ में बताने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, वेलोसिटी, किसमें, velocity in air, velocity in air, तो यहाँ पर कितना दिया है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में लिखें तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाएगा, सी का वैल्यू यहाँ पर 1.25, तो यहाँ पर हो जाएगा C upon mu, C upon mu, तो यहाँ पर ठीक है, तो यहाँ पर लैम्डा जो लैम्डा की वैल्यू आएगी वो क्या लिखेंगे, लैम्डा मीडियम में लैम्डा एयर, ये गलत है, लैम्डा एयर अपान म्यू, ठीक है। चलिए वैल्यू रखते हैं, लैम्डा एयर, लैम्डा एयर का जो वैल्यू दिया है वो हम लोग निकाल चुके हैं 5000, और इसको डिवाइड कितने करना है, म्यू, म्यू का वैल्यू क्वेश्चन में 1.25 है, तो जो यहाँ पर वैल्यू आएगी वो एंगस्ट्रॉम में आएगी, इसको डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी 4000 एंगस्ट्रॉम, तो आंसर जो आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग को मालूम है जो म्यू होता है, म्यू का वैल्यू वो क्या होता है, एयर अपान मीडियम, तो म्यू का वैल्यू क्या होता है, wavelength in air upon wavelength in medium, तो म्यू से हम लोग वैल्यू निकाल देंगे क्वेश्चन में, यहाँ पर 4000 आंसर आएगा। कौन से क्वेश्चन ऊपर से निकल गया भाई प्रियांशु, कौन से क्वेश्चन के बारे में बोल रहे हैं? यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 42 में फोर्थ ऑप्शन आएगा 4000। कौन सा क्वेश्चन ऊपर से निकल गया, क्वेश्चन को देखिए और आंसर बोलिए। तो 42 में फोर्थ ऑप्शन, यहाँ पर वेवलेंथ दिया था 2000 वेव में हमको गई है कितने, 1 मिलीमीटर में, तो यहाँ से वेवलेंथ निकाल लेंगे, तो जो दूरी दिया उसको डिवाइड करेंगे, जितनी वेव है उस दूरी में कितनी वेव आ रही है, तो वेवलेंथ आ गई। और म्यू बराबर होता है lambda in air upon lambda in medium, यहाँ पर लैम्डा मीडियम की वैल्यू निकालनी थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 42, 42 में यहाँ पर देखिए ध्यान से 2000 वेव दिया है 1 मिलीमीटर, तो 1 मिलीमीटर दूरी में 2000 वेव है, तो यहाँ से लैम्डा निकल आएगा। लैम्डा का वैल्यू यहाँ पर दूरी अपान जितनी वेव है उसको देंगे, तो 5000 एंगस्ट्रॉम आ गया एयर में वेवलेंथ। म्यू का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है, मीडियम में वेवलेंथ की वैल्यू निकालनी थी, तो मीडियम में वेवलेंथ हो गया lambda in air upon mu. Air में हम लोग वैल्यू निकाले रहे 5000 और ये वैल्यू म्यू का वैल्यू दिया है 1.25, तो आंसर आएगा 4000। क्वेश्चन नंबर 43, 43 में आंसर जो देना है, the optical axis of a thin equiconvex lens is the x axis, the coordinate of the point object and its image are minus forty centimetre and one centimetre and fifty centimetre and minus two centimetre, the lens is located. तो यहाँ पर एक लेंस को हमको रखना है कहीं पर, और ये एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है और ये क्या है, वाई एक्सिस। जो कोऑर्डिनेट है किसका, पॉइंट ऑब्जेक्ट का, वो है पॉइंट ऑब्जेक्ट का जो कोऑर्डिनेट है वो है माइनस फोर्टी और वन सेंटीमीटर। इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट है वो फोर्टी सेंटीमीटर की दूरी पे है और जो उसकी लेंथ है वो कितनी है, वन सेंटीमीटर। तो ये ऑब्जेक्ट हो गया। जो इमेज की कोऑर्डिनेट है वो है फिफ्टी सेंटीमीटर और माइनस टू सेंटीमीटर। तो फिफ्टी सेंटीमीटर प्लस हो गया तो इधर इमेज हो गया फिफ्टी सेंटीमीटर दूरी पे इमेज बन रहा है, और माइनस का मतलब निगेटिव वाई एक्सिस, और ये वैल्यू कितनी है, माइनस टू। तो हमको बताना है लेंस कहाँ पे रखा गया होगा, एक्स एक्सिस पे लेंस कहाँ रखा है, ये ओरिजिन है जीरो जीरो। चलिए ध्यान से देखें, यहाँ पर हमको मालूम है जो मैग्निफिकेशन होता है वो होता है magnification equal to I by O होता है। आई का वैल्यू इमेज की जो है वो है माइनस टू और ऑब्जेक्ट की जो लेंथ है वन है, तो यहाँ पर एम की वैल्यू आ गई माइनस टू, ठीक है, एम का वैल्यू कितना आ गया माइनस टू, और एम का वैल्यू क्या होता है, वी बाई यू होता है। एम का वैल्यू क्या होता है, वी बाई यू, यानी वी का जो वैल्यू हो गया मैग्नीट्यूड अगर देखें इमेज का कितनी दूरी पे बनेगा, टू you के बराबर होगा, ठीक है, टू you के बराबर होगा। अब यहां से ध्यान से देखें, ये दूरी है फोर्टी और ये है फिफ्टी, इसका मतलब है v plus u, v plus u किसके बराबर हो जाएगा, नाइन्टी के बराबर। V plus u का वैल्यू नाइन्टी के बराबर हो गया और v का वैल्यू टू you के बराबर है, तो यहाँ पर अगर हम लोग वैल्यू रखें तो थ्री you बराबर हो गया नाइन्टी, यानी u का वैल्यू कितना आ जाएगा थर्टी, u का वैल्यू आ गया थर्टी, यानी जो ऑब्जेक्ट है वो थर्टी सेंटीमीटर और इमेज कितना आ जाएगा, इमेज, इमेज की वैल्यू टू you यानी सिक्सटी, तो v की वैल्यू सिक्सटी आ गई। तो हमें बताना है एक्स एक्सिस पे कितनी दूरी पे रखना है, तो ये फोर्टी सेंटीमीटर पे था, तो लेंस कहाँ रखा गया होगा, तो एक्स जो है ये फोर्टी पे है, यहाँ पर ये पूरी दूरी फोर्टी है, ये वैल्यू u की आ रही है थर्टी, इसका मतलब ये जो इमेज रख, यहाँ पर जो मिरर रख, लेंस रखनी है, लेंस रखना है एक्स एक्सिस पे, इस साइड में रखना है, कितनी दूरी पे, ये पूरी दूरी फोर्टी और u का वैल्यू थर्टी आए, इनका डिफरेंस टेन आएगा, तो ये कितनी दूरी पे हो जाएगा टेन पे, तो हमको रखना है यहाँ पर टेन पे, और ये फिफ्टी था, ये बन रहा है सिक्सटी, तो यहाँ से टेन, तो ये पूरी वैल्यू बनेगी। तो इसका मतलब जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, तो ये ऐसे बनेगा कि जो एक्स एक्सिस थी इससे जो इमेज बन रही थी वो हमें 50 दी थी, और जो ऑब्जेक्ट रखा था वो कितनी दूरी पे था, 40, 40 पे था, ठीक है। अब यहाँ पर जो यहाँ पे हमको रखना है क्वेश्चन में लेंस, लेंस की जो वैल्यू आई है हमें कितनी दूरी पे आई है, ऑब्जेक्ट 30 पे है, तो इसका मतलब यहाँ पर लेंस इस जगह पे होगा, कितनी दूरी पे, 30 सेंटीमीटर, तो ये पूरा 40 है, तो यहाँ पर ये वैल्यू 30 होगा। ऑब्जेक्ट है यहाँ पर 30 सेंटीमीटर, लेंस से 30 सेंटीमीटर, यहाँ पर ये एक्सेस से ये 60 था, तो ये टोटल बन रहा है इमेज 60 सेंटीमीटर पे। तो इसका मतलब यहाँ पर जो x की वैल्यू होगा लेफ्ट साइड में जा रहा है तो x का वैल्यू माइनस टेन सेंटीमीटर होगा। X का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस टेन हो जाएगा, क्योंकि लेंस जो है x axis से नेगेटिव x axis में 10 सेंटीमीटर पे रखा होगा, तो ओरिजिन से 10 सेंटीमीटर लेफ्ट में, तो आंसर 43 में थर्ड ऑप्शन। चलो इसके बाद question number 44, the length of the tube of microscope is 10 centimetre and the objective and eye lens are 5.5 centimetre and 1 centimetre. Magnifying power of the microscope. Question में हमको माइक्रोस्कोप का मैग्निफिकेशन पावर बताना है। तो माइक्रोस्कोप का मैग्निफिकेशन होता है L into D upon F O into F E. तो माइक्रोस्कोप का यहाँ पर रखें वैल्यू, मैग्नीफाइंग का वैल्यू निकालना है, एल का वैल्यू ट्यूब का लेंथ दे रखा है 10 centimetre, distance D, capital D को रखते हैं 25 सेंटीमीटर, तो 25 हो गया। एफ ओ का वैल्यू क्वेश्चन में 0.5 है और एफ ई का वैल्यू 1 है, तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो 100 इंटू ट्वेंटी फाइव के 5, तो ये कितना आ जाएगा 500। तो आंसर जो आएगा 500, मैग्निफिकेशन हो जाएगा 44 का फोर्थ ऑप्शन 500, ठीक है, ठीक है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 44 के बाद question number 45, question number 45, an astronomical telescope of 6 fold angular magnification. तो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप है, मैग्निफिकेशन का फार्मूला क्या होता है, F O upon F E. Question में मैग्निफिकेशन 6 फोल्ड एंगुलर मैग्निफिकेशन है, यानी एम का वैल्यू कितना है 6। अब यहाँ पर क्वेश्चन में बोला लेंथ का वैल्यू 45 सेंटीमीटर है, 42 सेंटीमीटर, तो लेंथ का वैल्यू होता है F O plus F E, F O plus F E, और ये वैल्यू क्वेश्चन में 42 सेंटीमीटर है, ठीक है। ध्यान से देखें, ये 42 जो एफ ओ एल लेंथ है, अब यहाँ से एफ ओ और एफ ई बराबर 6 है, तो एफ ओ बराबर क्या हो गया, एफ ओ बराबर हो गया 6 एफ ई, यहाँ से रख दें एफ ओ बराबर 6 F E plus F E, यानी एफ ई का वैल्यू कितना आ गया सेवन सिक्स, ये सेवन हो गया और 7 को 42 से 7 तो 6 आ गया, और एफ ओ का वैल्यू कितना आ जाएगा 36, तो 36 सेंटीमीटर एफ ओ। तो एफ ओ का वैल्यू क्वेश्चन में बताना था कितना होगा, तो ऑब्जेक्टिव लेंस की जो फोकल लेंथ आएगी 36 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है तो आंसर हो गया 45 में थर्ड ऑप्शन। सारे क्वेश्चन को एक बार फिर से आप लोग लगाइएगा और इसको सॉल्व करिएगा अपने मन से। क्वेश्चन अच्छे हैं और उम्मीद है कि आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आ गया होगा। जो क्वेश्चन नहीं समझ में आया है उसको एक बार फिर से देखिए और उसके बाद उसका आंसर खुद से लगाइए, ठीक है ना। इंटरफेरेंस और रिफ्रैक्शन जरा बता दीजिए। इंटरफेरेंस वो अभी ऑप्टिकल, इसके बाद वाला जो टेस्ट है उसमें हम लोग यही पर आ रहा है, इंटरफेरेंस और डिस्पर्सन हम लोग उसमें पढ़ेंगे। ऑप्टिकल, इसमें वेव ऑप्टिक्स, अगला टेस्ट जो होगा वेव ऑप्टिक्स का है, उसमें आपको क्वेश्चन मिलेगा इंटरफेरेंस का और सारे क्वेश्चन वेव ऑप्टिक्स में आएंगे तो उसको हम लोग सॉल्व करेंगे वहां पर, ठीक है ना। चलिए इसके बाद आप लोग पढ़ते रहिए और टेस्ट को अच्छे से देते रहिए और तब तक के लिए आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए। Good bye.